Hello everyone, welcome to this amazing platform of PW। क्या हाल चाल है बच्चा लोग, मचा रहे हो कि नहीं? तो I am your mathematics mentor Sanyam Badola और आज मैं आप लोगों के लिए लेके आ गया हूं इंपॉर्टेंट चैप्टर हैवी डिमांड पर ट्रायंगल के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। तो भैया most important question, most IMP question अपन डिस्कस करने वाले हैं, तो आप लोग रेडी हो कि नहीं मचाने के लिए? भाई कॉपी और पेन निकाल लेना। उम्मीद कर रहा हूं ट्रायंगल का माइंड मैप आपने देख लिया होगा, वहां पे आपने पूरी थ्योरी एक बार रिकॉल करा दी थी सर ने, है ना, कमल सर ने आपका माइंड मैप लिया था, तो वहां पे आधे घंटे में आपकी ट्रायंगल की थ्योरी रिकॉल हो गई होगी। जिनको ट्रायंगल स्टार्टिंग से पढ़ना है तो वॉरियर में डिटेल में ट्रायंगल को पढ़ाया जाएगा, और पिछले साल के वॉरियर में डिटेल में पांच घंटे की क्लास मैंने खुद ही ली थी, वहां पे मैंने ट्रायंगल को डिटेल में पढ़ाया था। ये सेशन आपके लिए है जहां पे अपन करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो सीबीएसई को बहुत ज्यादा पसंद है, और आपके सिलेबस में ट्रायंगल में क्या क्या आ रहा है, बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम और क्राइटेरिया जो सिमिलैरिटी ऑफ ट्रायंगल को प्रूव करने के जो क्राइटेरिया है, ट्रिपल ए जिसको डबल ए भी बोल सकते हैं, कभी तीन एंगल करस्पॉन्डिंग बराबर होते तो दोनों ट्रायंगल सिमिलर होते हैं, ट्रिपल एस कभी साइड का रेशो प्रोपोर्शनल होता है तो आपके ट्रायंगल सिमिलर होते हैं, एंड आपका एस ए एस दो साइड का रेशो बराबर और एक उसका इंक्लूडेड एंगल बराबर, तो ट्रायंगल कैसे होते हैं, सिमिलर होते हैं। आज के लेक्चर में अपन क्या देखने वाले बच्चों, इसी के अराउंड सीबीएसई ने क्या क्या क्वेश्चन पूछे। एक तो सीबीएसई को बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम बहुत पसंद है, उस पर क्वेश्चन आता है, तो वो अपने को ध्यान से समझना है कि बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम के क्वेश्चन को करने का तरीका क्या है, क्वेश्चनों को सोचने का तरीका क्या है, क्वेश्चन बनाने कैसे, वो मैं बताऊंगा। सोलह से सत्रह क्वेश्चन मैं अब तुम्हारे साथ डिस्कस करूंगा, पर मेरा एक सजेशन है, सारे क्वेश्चनों को खुद से ट्राई करना, क्योंकि तुमने इतनी पढ़ाई करी है। नहीं करी है तो पहले इन वीडियोस को देखो जो मैंने स्टार्टिंग में बताए, उन वीडियो से तुमको आइडिया लग जाएगा कि ट्रायंगल में है क्या। टेंथ का ट्रायंगल नाइन्थ के ट्रायंगल से सिंपल होता है, तो इतना घबराने वाली बात नहीं है। तुमने केवल नाइन्थ में तुमको इससे डर लगता था, तुमने कहा टेंथ में भी टफ होगा, तो तुमने पढ़ने की कोशिश ही नहीं की। अभी देखना मैं क्वेश्चनों के थ्रू तुम्हारे कॉन्सेप्ट को कितना पावरफुल बना दूंगा। सबसे पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में है ना अपन लेते हैं पहला क्वेश्चन, ये सीबीएसई दो हज़ार बारह का। देखो यार क्या होता है ना, ज्योमेट्री वाले क्वेश्चन में गिवन लिखना होता है, फिर टू प्रूव लिखना होता है, तो ये सब बातें लिखना है, उसके एक नंबर मिल जाएंगे, है ना, और थोड़ा बहुत आगे का लिख दो जो गिवन में ही होता है, उसके अकॉर्डिंग सोच लो। अब जैसे इन्होंने कहा कि भैया डी क्या है, पैरेलल टू बीसी है, डायग्राम बनाओगे तो काम आसान होगा, है ना। हमेशा ये बात ध्यान रखना, डायग्राम के साथ चलोगे तो काम आसान होगा। जैसे ये मैंने बोला यार ये मेरा ट्रायंगल है ए बी सी, है ना भाई, ये ट्रायंगल है ए बी सी, और ये कह रहे हैं भैया कि डी जो है वो पैरेलल है बी सी के, तो यार ये बना दिया आपने गुरु, है ना, डी ई को पैरेलल टू BC। आराम से देखो, DE को आपने बना दिया पैरेलल टू BC, जो दिया था अपन ने डायग्राम बना दिया। इन्होंने एक बात और गिवन की है, एक बात और इन्होंने गिवन दे रखी है। एक तो DE parallel to BC दे रखा है, मतलब भैया ये वाली जो साइड है ये इसके पैरेलल है। तो ऐसा ट्रायंगल जब भी बने, जब ऐसा एक साइड ऑफ अ ट्रायंगल से कोई दो साइड को ज्वाइन करने वाली लाइन पैरेलल हो जाए, तो सबसे पहली चीज दिमाग में आनी चाहिए बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम, क्योंकि उस थ्योरम में डायग्राम ही ये होता है, है ना। वो थ्योरम क्या कहती है, कभी डी पैरेलल है बीसी के तो एडी अपॉन बीडी बराबर होगा एई अपॉन सी के। ये बात बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम कहती है। इन्होंने कुछ बातें दी है, इन्होंने बोला भैया एडी अपॉन जो बीडी है वो कितना दिया है गुरु, थ्री अपॉन फाइव, ठीक है। और गुरु एसी की वैल्यू दे दी इन्होंने कितना, 28। तुमको मैं एक बात बता दूं, कभी इन्होंने ये पैरेलल दे दिया, इसका मतलब देखो भाई एडी अपॉन बीडी जो है, एडी अपॉन बीडी जो है वो मेरे भाई एई अपॉन सी के तो बराबर हो जाएगा, कोई दिक्कत इसमें नहीं होनी है। अब तुमसे क्या पूछ रहा है, तुमसे पूछ रहा है एई बताओ, तुमसे पूछ रहा है एई बताओ गुरु, एई पूछ रहा है तुमको, ये एई निकालना है, ये वाली लेंथ निकालनी है, मान ले ये लेंथ एक्स है, तो ये एई की लेंथ पूछ रहा है। अब तुम देखोगे यार फॉर्मूले में तो देख एडी अपॉन बीडी थ्री बाई फाइव है, पर ना तुझे एई पता है ना तुझे सीई पता है, पर इन्होंने जानकारी दे दी गुरु, इन्होंने एसी की वैल्यू तुझे दे दी कितनी, 28 सेंटीमीटर। यार मेरे भाई, मेरे भाई कभी तू देखे तो ये मैंने बोल दिया एई को एक्स में बोल देता हूं। अब इन्होंने एसी तुझे कितना दे दिया, 28, तो गुरु सी चाहिए था वो भी निकल के आ गया कितना, 28 माइनस एक्स। डायग्राम बनेगा तो चीजें आसान हो जाएगी। और तुझे पता है तुझे क्या लिखना है, by basic proportionality theorem, by BPT, है ना। गिवन के बाद मेरे भाई टू फाइंड लिख देना, है ना, यहां पे, यहां पे ऐसा लिख देना टू फाइंड या टू प्रूव होता है, कभी कभार टू फाइंड हो जाता है कि आपको क्या निकालना है, ए ई निकालना है, है ना। अब मेरे भाई ए ई निकालना है, ए ई कहां है, ये रहा ए ई। बहुत ही पप्पू सवाल, अपन बोलेंगे in triangle A B C, okay, ये अपना हो गया सॉल्यूशन बोलो या प्रूफ बोलो या सॉल्यूशन ही बोल लो, है ना। इन्होंने बोला इन ट्राइंगल ए बी सी जो डी ई है वो पैरेलल है किसके भाई, बी सी के। जो डी ई है वो पैरेलल है किससे, बी सी से। अब यार मेरे भाई डी कभी पैरेलल होगा बी सी से तो क्या क्या कर सकता है, बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम अप्लाई कर सकता है। बाय बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम या थेल्स थ्योरम तू कह देगा कि एडी अपॉन बीडी बराबर होता है एई अपॉन सीई।
यही नहीं, एडी अपॉन एबी, मैं इसके आगे ये भी लिख देता हूं कि एडी अपॉन पूरा ले ले एबी, वो किसके बराबर होगा, उसका ये जरा सा ले ले एई अपॉन इसका पूरा ले ले एसी। ओके, तू इस तरीके से भी एई निकाल सकता था डायरेक्ट, क्योंकि तुझे पता है कि बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम को ऐसे भी लिख सकते कि एडी अपॉन पूरा एबी बराबर एई अपॉन पूरा एसी। एडी की वैल्यू देख मेरे भाई, एडी अपॉन एबी तुझे नहीं पता है, देख एडी अपॉन एबी नहीं पता है तुझे, एडी अपॉन बीडी की वैल्यू दे रखी है, तो तू इधर से चल, ये आ गया थ्री अपॉन फाइव। एई देख, एई कितना है, एई निकालना है गुरु, सी कितना है, पूरा एसी 28 दे रखा है, तो सी क्या होगा, 28 में से एक्स को घटा दे। तेरा काम बन गया भाई, इसको सॉल्व करना है तेरे को, लीनियर इक्वेशन, सिंपल सी लीनियर इक्वेशन है। ये मैंने केवल तेरे को इसलिए बताया कि बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम केवल ऐसा नहीं होता कि AD upon BD AE upon C के बराबर होगा, एडी अपॉन पूरा एबी भी ले लेगा वो बराबर होगा एई अपॉन पूरे एसी से, है ना। या ऐसा बोल ले बीडी अपॉन एबी ले ले बराबर होगा सी अपॉन एसी के। क्लियर है? ज्यादा तेज तो नहीं हो रहा है? अरे भाई इतनी बातें तो पता है, है ना। तो बस यहां पे अपन ने क्या करा यार, अपन ने बोला कि भैया लेट एई तुम्हारा एक्स था, मान लिया जो निकालना है, तुम्हें एसी दे दिया सवाल में 28, तो तुझे पता है कि एसी क्या है, एई प्लस सी, ये मैथ्स लगाया तो सी की वैल्यू यहां से निकाल ली गुरु, एसी की वैल्यू 28 है, एई तूने एक्स माना था, ये सी की वैल्यू आ गई 28 माइनस एक्स। अब गुरु ये 28 माइनस एक्स है, सॉल्व करते हैं, इधर से गए अपन इधर, 3 को इधर लेकर आए, 28 माइनस एक्स, गुरु ये हो गया 5x। गुरु ये देखो यार, 3 इंटू ट्वेंटी एट कितना हो जाएगा, एट थ्री था ट्वेंटी फोर, टू कैरी, थ्री टू जा सिक्स और टू कितना मेरे भाई 84, कोई दिक्कत नहीं है। माइनस कर ले थ्री एक्स बराबर कर ले फाइव एक्स, एटी फोर बराबर एट एक्स, एक्स बराबर eighty four by eight centimetre. I hope सबका आंसर यही आया होगा कि x बराबर 84 upon 8 centimetre which is approximately equal to 10.5 centimetre. इसी को बोलोगे तुम 10.5 सेंटीमीटर, क्योंकि 80 और 40 आएगा तो 0.5 लग जाएगा। तो फाइनल आंसर पहले का सबका आना चाहिए। बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम का यूज करके क्वेश्चन को निपटा दिया। कभी तुम डायग्राम बनाओगे तो सवाल आसान लगेंगे। जो पूछा गया है भैया एई पूछा है, अब हमें बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम से एडी अपॉन बीडी को बराबर करना था ए अपॉन सी। दिक्कत यहां आ गई गुरु, सी की वैल्यू नहीं पता है, पर इन्होंने एसी की वैल्यू दे दी, तो एसी बनता तो ए प्लस सी से ही है। तो बस इतना सा सोचना था, सवाल बहुत आसान था, निपटा दिया होगा। ये 2012 में पूछा गया सवाल है। बड़े आगे है ना, तो सोचना बस, देखो जो गिवन है पूरे सवाल को ध्यान से पढ़ना होता है ज्योमेट्री में, सवाल कभी ध्यान से पढ़ोगे तो बनेंगे क्वेश्चन। देखो अगला, अगले में ये चार ऑप्शन है, आगरा, बंबई, चेन्नई, दिल्ली। वीडियो को पॉज करो, आंसर खुद से निकाल लो भाई, क्योंकि ये बहुत आसान क्वेश्चन है। इसमें भी देख एम एन पैरेलल दे दिया क्यू आर, डायग्राम ऐसा बने दिमाग में आ जाएगी क्या थेल्स थ्योरम या बीपीटी, है ना, थेल्स थ्योरम या बीपीटी, बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम दिमाग में आ जाएगी। क्योंकि गुरु गिवन क्या है, गिवन क्या है कि एम एन जो है वो पैरेलल है क्यू आर के, एम एन जो है ये पैरेलल है क्यू आर के, है ना। इन्होंने पी एम दे दिया, पी एम कितना दिया 6 सेंटीमीटर, क्यू एम कितना दिया गुरु, क्यू एम तुम्हें दिया 8 सेंटीमीटर, ये 6 दिया, ये 8 दिया, और क्यू आर, ये क्यू आर दे दिया। अब मेरे भाई यहां पे बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम नहीं लगेगी क्योंकि यहां पे तीसरी साइड की लेंथ दी है, ना कि ये वाली लेंथ दी है। कभी ये वाली लेंथ देता तो बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम का उपयोग हो जाता, पर इन्होंने बोला एम एन कभी पैरेलल है क्यू आर के, तो मेरे भाई कभी ये दो लाइनें पैरेलल दे दी तो मैं हमेशा तुमको बता दूं कि यार ये वाला ट्रायंगल इस वाले ट्रायंगल के साथ सिमिलर हो जाएगा, बाय ट्रिपल ए सिमिलैरिटी तुम्हें दिख भी गया होगा। दिखाऊं, जैसे मान ले ये एंगल 1 है, है ना, तो एंगल 1 एंगल 2 के बराबर, क्यों? क्योंकि करस्पॉन्डिंग एंगल है। एंगल 3 एंगल 4 के बराबर, क्योंकि करस्पॉन्डिंग एंगल है। और गुरु दोनों में एंगल 5 तो कॉमन है, दोनों में एंगल 5 तो कॉमन है। ये जरा सा ट्रायंगल, जरा सा मतलब छोटू सा ट्रायंगल, ये पी एम एन और पी क्यू आर को देख क्या सिमिलर दिख रहे हैं। सिमिलैरिटी का क्राइटेरिया ट्रिपल ए से ये ट्रायंगल कैसे हो गए, सिमिलर हो गए। ट्रिपल ए लगाने की जरूरत नहीं थी, डबल ए से ही ट्रायंगल सिमिलर हो जाते, पर मैंने देखो पूरा विजुअलाइज करा दिया कि कभी भी ऐसा दिया है कि एम एन पैरेलल है क्यू आर के, तो ये जरा सा ट्रायंगल बड़े वाले ट्रायंगल के साथ सिमिलर होता है। बात समझ में आ गई? बात समझ में आ गई। पूछा क्या है गुरु? पूछा है कि यार ये एम एन की वैल्यू क्या है, एम एन की वैल्यू क्या है। तो ये गिवन था, है ना। आपको फाइंड क्या करना है, आपको फाइंड करना है एम एन बराबर क्या है ना। एम एन के बारे में मुझे नहीं पता, तो देखो मेरे भाई आते हैं साबित करते कि एम एन क्या होगा। सबसे पहले मैं कभी बोलूं यार ऐसा कभी आए तो भैया दो ट्रायंगल दिख रहे हैं, कौन कौन से ट्रायंगल दिख रहा है, पी एम एन, दो ही ट्रायंगल बनते हुए दिख रहे हैं, एक पी एम एन दिख रहा है एंड एक ट्रायंगल दिख रहा है पी क्यू आर। देखो ये इसी ऑर्डर में क्यों लिखा, क्योंकि एम एंगल के साथ क्यू एंगल बराबर है, एन एंगल के साथ आर एंगल बराबर है। तो पी के साथ पी लिखा क्योंकि पी एंगल पी के साथ बराबर है, एम के साथ क्यू बराबर है तो एम सेकंड पोजीशन पे तो क्यू सेकंड पोजीशन, एन यहां पे है तो यहां पे थर्ड पोजीशन पे आर, क्योंकि एंगल 3 एंगल 4 के बराबर है। ऑर्डर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब ये जैसे ही लिखा तो आप कह दोगे गुरु क्या कि एंगल पी एम एन बराबर है एंगल पी क्यू आर के। रीजन क्या लिखोगे? करस्पॉन्डिंग एंगल, और आप ऐसा बोल सकते हो कि लाइनें पैरेलल है, एम एन पैरेलल है क्यू आर के। तो करस्पॉन्डिंग एंगल रीजन लिखना यहाँ पे है ना कि ये दोनों एंगल कैसे करस्पॉन्डिंग है। ओके, आपको ये सब बातें लिखनी होगी भाई ब्रैकेट में, है ना। उसके बाद मैं देखूं तो angle P N M, P N M, P N M, देख पी एन एम ये एंगल ले लिया, बराबर किसके? पी आर क्यू के। तुम देखो लिखने का तरीका, मैं कैसा गया पी एन एम, तो यहां भी ऐसे ही जाऊंगा P R Q, first third second, first third second, reason same, corresponding angle. और यार एक एंगल तो कॉमन है, लिखने की जरूरत नहीं थी, यहीं पे तू लिख देता by double A similarity triangle कैसे हो गए, सिमिलर हो गए। पर तीसरा एंगल दिख रहा है तो लिख देना, नहीं तो यहीं पे ही बाय डबल ए, वैसे तो ये तीनों एंगल बराबर है पर मैंने लिख दिया by double A similarity criteria triangle कैसे हो गए गुरु, सिमिलर। तो ट्रायंगल जब सिमिलर हो जाते हैं, triangle P M N similar का साइन होता है ऐसा सांप, बराबर है ट्रायंगल पी क्यू आर के। तो बाय ए सिमिलैरिटी ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो गए। जैसे ही ये ट्रायंगल सिमिलर हुए तुम इनका रेशियो लिख सकते हो। क्या लिखोगे गुरु? P M upon P Q, P M upon P Q बराबर होगा, देखो बिल्कुल वैसा, पी एम अपॉन पी क्यू बराबर होगा किसके, देखना अगला, M N upon Q R, M N upon Q R बराबर होगा, अभी तुमने पहला दूसरा लिया, पहला दूसरा, दूसरा तीसरा, दूसरा तीसरा, अब क्या बच गया, पहला तीसरा बच गया, ये तीसरी side P N upon P R. लिखने का तरीका पूरा समझ में आना चाहिए, ये ऑर्डर इंपॉर्टेंट है, नहीं तो आंसर गलत आ जाते मेरे भाई। अब यार पीएम, पीएम कितना है, 6, पीक्यू 6 प्लस 8 14 बराबर एमएन, एमएन तो निकालना है गुरु, upon Q R, Q R is 28। M N की वैल्यू निकल जाएगी यहां से, यहां से एम एन निकल के आएगा, M N is equal to ये 14 टूजा और ये इधर जाएगा तो 12 सेंटीमीटर। भैया चेन्नई आ गया होगा आंसर सबका, कोई दिक्कत नहीं है। तो यार ये वाली साइड आ गई तो बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम में ये वाली तीसरी साइड का तो कोई रिश्ता आता नहीं है, कभी इधर का कुछ पूछता तो बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम लगाता, इसने इसके बारे में पूछ लिया इसलिए सिमिलैरिटी ऑफ ट्रायंगल लगा दिया। जब भी ऐसी लाइनें पैरेलल होती है तो ये छोटू सा ट्रायंगल बड़े से ट्रायंगल के साथ क्या होता है मेरे भाई, similar, by triple A similarity. बात समझ में आई? एंगल 1 क्यों एंगल 2 के बराबर है? क्योंकि एम एन पैरेलल है क्यू आर के सवाल में गिवन है। हर बात को डिटेल में समझा रहा हूं, कहीं कोई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए कि डाउट आए। बड़े आगे सैंपल पेपर में था ये क्वेश्चन। अब देखो क्या पूछ रहा है, सवालों को करने में ज्योमेट्री में ना पूरा बस डायग्राम के साथ खेलना आना चाहिए। देखो क्या दिया, एंगल एसीबी, एसीबी मतलब ये वाला एंगल वो बराबर है एंगल सीडीए के, है ना। तुम भी अलग-अलग पेंसिल यूज करके थोड़ा सा अपना दिमाग चला सकते हो कि ये वाले एंगल के साथ ये वाला एंगल बराबर है, तो दोनों का रंग सेम रखते हैं क्योंकि ये दोनों एंगल क्या है मेरे भाई, बराबर। गिवन देखना मेरे भाई, गिवन, गिवन इन्होंने कहा कि एंगल ए सी बी जो है वो एंगल सी डी ए के बराबर है, एंगल ए सी बी बराबर है एंगल सी डी ए के। ध्यान से देखना मेरे भाई, ध्यान से एकदम इधर आंखें एकदम टिका लो। अब यार तुम देखो ये दो एंगल बराबर है, तुमको देखो इस डायग्राम में कौन कौन से ट्रायंगल दिख रहे हैं, एक ये छोटू सा ट्रायंगल दिख रहा है, एक ये छोटू सा ट्रायंगल दिख रहा है और एक ये बड़ा सा ट्रायंगल दिख रहा है। तीन ट्रायंगल तुम्हारे सामने दिख रहे हैं। अब कौन से ट्रायंगल को लेंगे, देखो बीडी इस ट्रायंगल में, बीडी किसमें है, इस ट्रायंगल में है ना। तुमको जो निकालना है बीडी वो इस ट्रायंगल में। कभी मैं एक चीज देखूं यहां पे, तुमको क्या क्या गिवन है, तुमको दिया है एसी बराबर 8 सेंटीमीटर और एडी, एडी बराबर आपको दे दिया 3 सेंटीमीटर। बहुत प्यारा सवाल है, बहुत प्यारा सवाल है, फाइंड करना है बीडी। सोचो ट्रायंगल सिमिलर दिखने चाहिए क्योंकि देख एंगल एसीबी, एंगल एसीबी बराबर दे दिया एंगल सीडीए के, मतलब भैया ये एंगल तो बराबर हो ही गया और ये एंगल कॉमन दिख रहा है मुझे, ये एंगल क्या दिख रहा है, कॉमन, इस वाले ट्रायंगल में भी और बड़े वाले ट्रायंगल में भी है, तो ये कॉमन एंगल हो गया। तो बाय डबल ए सिमिलैरिटी ये ट्रायंगल, ये छोटू सा ट्रायंगल जो ये है एडीसी, एडीसी वो किसके बराबर हो जाएगा, एसीबी के। तो देख इधर इन ट्रायंगल प्रूफ, ऐसे सोचना होता है कि कौन से दो ट्रायंगल सिमिलर दिख गए। इन्होंने एक एंगल के बारे में दिया था, कॉमन एंगल दिख गया एंगल ए, तो इन ट्रायंगल A D C, A D C order देखना, एंड ट्रायंगल ए सी बी, क्योंकि एंगल ए कॉमन है तो ए तो दोनों में एक ही पोजीशन पे आएगा। अब ए डी सी बराबर किसके है, ये ए डी सी ही लिखा है, बराबर किसके, ए सी बी के, तो उसको लिख दिया वैसे ऑर्डर में ही। और देखो एंगल जो है ए डी सी वो बराबर है एंगल ए सी बी के, ये गिवन है सवाल में, इससे मत कंफ्यूज हो जाना, इन्होंने ऑर्डर ऐसा दे दिया केवल तुमको कंफ्यूज करने के लिए, है ना। ये बात जो लिखी है वो यही बात है, एंगल सी डी ए बोल ले इसको या ए डी सी बोल ले, बात एक ही है। मैं बात इसी एंगल की कर रहा हूं, बात मैं इसी एंगल की कर रहा हूं। और कॉमन एंगल क्या, कॉमन एंगल को लिखने का तरीका भाई सी ए डी लिख रहा हूं मैं कभी, सी ए डी, तीसरा पहला ये, तो तीसरा क्या है एंगल बी ए सी, है ना।
सेम एंगल या कॉमन एंगल बोल दो जो कहना हो भैया। देखना by A A similarity triangle कैसे हो गए, सिमिलर हो गए, बस यही देखना होता है। अब देखो चालू करते हैं, ए डी अपॉन ए सी बराबर है डी सी अपॉन सी बी, लिखना आ गया ना, ए डी अपॉन ए सी बराबर है डी सी अपॉन सी बी, फिर पहला और तीसरा ए सी अपॉन ए बी। अब देखो क्या क्या दिया है इन्होंने, ए सी और ए डी की वैल्यू दी है, देखना ए सी और ए डी की वैल्यू दी है तो ए बी निकल के आ जाएगा, यहां से ए बी निकल कर आ जाएगा, और एक बार ए बी निकल गया, एक बार ए बी निकल गया तो ए बी में से ए डी घटाओगे तो बी डी निकल कर आ जाएगा। भाई बी डी दिखा नहीं मुझे ट्रायंगल में, पर बी डी है तो क्या ए बी में से ए डी को घटाना है, तो इधर से ए बी निकल कर आ जाएगा। कभी मैं इन दोनों को ले लेता हूं, पहला और तीसरा, देखना क्या है, AD upon AC that will be equal to AC upon AB. Cross multiply करा, ए बी को एक तरफ लेके आ गए, इसको इधर भेजा, ये आया ए सी स्क्वायर, और इस एडी को नीचे लिया, ये आ गया ये ए सी स्क्वायर कितना है गुरु, देखना ध्यान से, eight into eight upon AD तीन, ओ भाई sixty four upon three centimetre. I hope सबका आया होगा सिक्सटी फोर अपॉन थ्री, ये भी आया। निकालना क्या था, बीडी निकालना था, निकालना क्या था, बीडी। तो बीडी क्या है मेरे भाई, ए बी में से एडी को घटा ले, ये तो सिंपल, इस पूरे ए बी में से एडी को घटा ले, ए बी की वैल्यू निकल गई sixty four upon three minus AD is your three. ये करा अपन ने तो ये आ गया 55, क्योंकि 64 में से 9 जाएंगे तो 55 अपॉन थ्री सेंटीमीटर, तो इसका आंसर आ जाएगा 55 अपॉन थ्री सेंटीमीटर। I hope सबका आंसर आ गया है। ठीक है मेरे भाई, कोई कंफ्यूजन, कोई डाउट, सोचना आ गया हो कि यार कौन से ऑर्डर में लेना है। देखो यार ये दिया है ना एंगल बराबर, तो बस उसको देखो ये वाला ट्रायंगल और बड़ा ट्रायंगल सिमिलर हो गया, कर दिया। बाय ए ए सिमिलैरिटी, ये लिख देना बाय ए ए सिमिलैरिटी, बस तुमको एग्जाम में इतना लिखना हो, नंबर मिल जाएंगे। ऑर्डर बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ऑर्डर है ना, कि मैं जिस एंगल की बात कर रहा हूं, देखो मैंने एंगल ट्रायंगल एडीसी क्यों लिखा, क्योंकि मुझे समझ में आ गया था, मुझे समझ में आ गया था गुरु कि क्वेश्चन ने देखो घुमाने के लिए ऐसे ऑर्डर में दे दिया। ए को ले रहा है पहले तो ए को ले, क्योंकि वो कॉमन एंगल है, है ना, और एडीसी के बराबर कौन सा एंगल है, एसीबी, तो इसलिए मैंने सेकंड पोजीशन पे डी के साथ सी रखा, क्योंकि एंगल डी एंगल सी के बराबर है।
और फिर तो काम आसान है, ये दो हो गया तो तीसरा तो अपने आप प्लेस हो ही जाएगा। समझ में आ रहा है कैसे प्लेस कर रहा हूं, गलती नहीं करोगे, आराम आराम से करते चलो। थर्ड क्वेश्चन निपटा दिया, बड़े आगे फोर्थ पे आते हैं। Parallel line, parallel line, basic proportionality theorem दिमाग में आ जानी चाहिए कि भैया डीई क्या है, पैरेलल है एसी के, डीई क्या है, पैरेलल है एसी के, और डीसी क्या है, पैरेलल है एपी के। तो आपको प्रूव करना है कि बीई अपॉन ईसी बराबर है बीसी अपॉन सीपी के। चलो बढ़िया है। गिवन क्या है, गिवन को देखते हैं और मुस्कुराते हैं कि यार ये चीज क्या है, गिवन है। गिवन है कि डीई पैरेलल है एसी के और डीसी मेरे भाई पैरेलल है एपी के। सबसे पहली बात, ये जो डीई है ये पैरेलल है एसी के और ये जो डीसी है ये पैरेलल है एपी के, है ना, ठीक। अब यार, अब मेरे को बताओ प्रूव क्या करना है, ये प्रूव करना है कि बी अपॉन ईसी बराबर है बीसी अपॉन सीपी के। प्रूव क्या करना है, प्रूव करना है, प्रूव क्या करना है, बीई अपॉन ईसी बराबर है बीसी अपॉन सीपी के। देखो आराम आराम से देखो, डी कभी पैरेलल है एसी के, ध्यान से देखना, डी क्या है, पैरेलल है एसी के, डीई पैरेलल है एसी के, ट्रायंगल दिख गया ये वाला बीसीए, उसको भूल जा बाकी सबको। डी पैरेलल एसी कौन से ट्रायंगल में दिख रहा है, ट्रायंगल बीसीए। तो प्रूफ करते हैं थोड़ा आराम आराम से, है ना, तुम्हारे सामने ये देखो भैया, जिस ट्रायंगल में दिखी तुझे वो दो लाइन पैरेलल, वो ट्रायंगल को लपेट इन ट्रायंगल बीसीए, तुम्हें दिया है डीई पैरेलल टू एसी, यहां लगाया by basic proportionality theorem, okay. कभी डी पैरेलल है एसी के, तो इसका मतलब मेरे भाई बीई अपॉन सीई जो चाहिए था, बीई अपॉन सी बराबर हो जाएगा बीडी अपॉन ए डी के। ये पहली बात। अब देख मेरे भाई दूसरी बात, ये वाली लाइन डीसी पैरेलल दिया है एपी के, तो वो कौन से ट्रायंगल में आ रहा है, ट्रायंगल बीएपी में। तो अगली बातें इधर देखते हैं कि इन ट्रायंगल बीएपी, बीएपी में क्या पैरेलल दिखा है, डीसी पैरेलल दिख रहा है एपी के, जो डीसी है वो पैरेलल दिख रहा है एपी के, दिख रहा है ये डीसी पैरेलल दिख रहा है एपी के। तो जब डीसी पैरेलल दिख रहा है एपी के, तो वाप-, वापस से बाय बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम तुम कह सकते हो कि BC upon CP will be equal to BD upon AD.
है ना, बीसी अपॉन सीपी बराबर हो जाएगा बीडी अपॉन एडी। तुम देखो ये वाला रिलेशन और ये वाला रिलेशन दोनों का आरएचएस सेम है। ये पहला रिलेशन आया, ये दूसरा रिलेशन आया, बाय वन एंड टू दोनों का आरएचएस सेम है तो एलएचएस भी बराबर होगा। तो बीई अपॉन सीई बराबर हो गया गुरु बीसी अपॉन सीपी के। यही लेकर आना था, यही लेकर आना था। समझ में आया? जो प्रूव करना होता है उन्हीं ट्रायंगल को लपेटना होता है कि बी किसमें है, सी किसमें है। ये वाला ट्रायंगल लपेट लो, फिर बीसी सीपी ये बड़ा ट्रायंगल लपेट लो। इसको देखकर ट्रायंगल लपेटने का आइडिया लग जाता है। लाइनें पैरेलल दी है तो उससे भी हिंट मिल जाती है कि कौन से ट्रायंगलों को लपेटना है। आखिरी में लिख देना गुरु हैंस प्रूव्ड, हैंस प्रूव्ड, हैंस मचाया। क्लियर है? एकदम आराम से इत्मीनान के साथ ये वाला सवाल भी आप लोगों से बना होगा, है ना। अगले पे चले, फिफ्थ क्वेश्चन पे आते हैं। देखो यार क्या कह रहा है, ट्रायंगल एबीसी और ट्रायंगल डीईएफ। कहानी समझते हैं थोड़ा, सिमिलैरिटी और कॉन्ग्रुएंसी पे कमेंट करने को कह रहा है। ये रहा ट्रायंगल एबीसी और ये रहा ट्रायंगल डीईएफ। जो बातें कह रहा है उसको समझते हैं और फिर रिएक्ट करते हैं। सबसे पहले एंगल बी को इन्होंने बोला कि भैया ये जो एंगल बी है, है ना, वो एंगल ई के बराबर है, और एंगल एफ जो है, एंगल एफ ओके, वो एंगल सी के बराबर है। ये दो बातें देने के बाद इन्होंने कहा कि गुरु ए बी जो है वो one by three times D E है। जो ए बी है वो one by three times D E है, मतलब ए बी और डी ई बराबर नहीं है। कॉन्ग्रुएंसी मतलब क्या होता है कि ट्रायंगल की हर एक साइड आपस में बराबर हो, हर एक एंगल आपस में बराबर हो, मतलब एक दूसरे के ऊपर चिपका दो तुम। पर इसका मतलब तो ये है कि यार ये छोटू ट्रायंगल है। इस चीज से तो ये समझ में आ गया गुरु कि ये वाला ट्रायंगल एबीसी ट्रायंगल से क्या है, छोटा है। समझ में आई बात? मैंने डायग्राम ऐसा बना दिया पर तुमको समझ में आ गया होगा कि यार ट्रायंगल एबीसी क्या है, बड़ा है कंपैरेटिवली इसके कंपैरिजन में। ओके, तो भैया ट्रायंगल क्या है, एंगल बी कभी एंगल ई के बराबर है और एंगल सी कभी एंगल एफ के बराबर है, तो भाई डबल ए सिमिलैरिटी दोनों ट्रायंगल कैसे हो जाएँगे, सिमिलर हो जाएँगे। कॉन्ग्रुएंट क्यों नहीं है, क्योंकि साइड बराबर नहीं है। ए बी और डी कभी बराबर होते, ए बी और डी कभी बराबर होते तो मैं कॉन्ग्रुएंसी बोल सकता था, यहां पे मैं कॉन्ग्रुएंसी नहीं बोलूंगा, केवल सिमिलर है, कॉन्ग्रुएंट नहीं है। कॉन्ग्रुएंट के लिए तो एकदम आइडेंटिकल शेप एंड साइज होना चाहिए, सिमिलैरिटी के लिए शेप आइडेंटिकल होना चाहिए पर साइज सेम नहीं भी होगा तो चल जाएगा, सेम है तो भी चल जाएगा, नहीं भी है तो भी चल जाएगा। इसीलिए एक स्टेटमेंट लिखाते हैं जब ट्रायंगल पढ़ाते हैं कि ऑल सिमिलर ट्रायंगल्स, है ना, मतलब ऑल कॉन्ग्रुएंट Triangles, जितने भी दुनिया के कॉन्ग्रुएंट Triangles है they all are similar, but all similar triangle, जैसे ये ट्रायंगल सिमिलर है but they are not congruent, तो all similar triangles are not congruent. यहाँ पे साइड बराबर नहीं है इसलिए ये कॉन्ग्रुएंट नहीं है। बहुत बेसिक सा था ये तो, cbse 2022 के एग्जाम में पूछा गया था। In the given figure below A B जो है वो पैरेलल है ई एफ के और ई एफ है जो पैरेलल है डी सी के। आपको प्रूव करना है कि ए ई अपॉन ई डी बराबर हो जाए बी एफ अपॉन सी एफ के। पहली बात यार, पैरेलल तो दे दिया पर ट्रायंगल मेरे को नहीं दिख रहा है इसमें, तो ट्रायंगल नहीं दिख रहा है तो ट्रायंगल बनाना पड़ेगा। ट्रायंगल बनाने के लिए अपन ने इसको ज्वाइन कर दिया। किसको ज्वाइन कर दिया? एसी को, क्योंकि ट्रायंगल दिख नहीं रहा है, ट्रायंगल दिखाना पड़ेगा। और यार ये वाला जो पॉइंट है इसको अपन ने बोल दिया ओ पॉइंट है, है ना। तो भैया गिवन जो था, गिवन क्या था, ध्यान से देखना, गिवन क्या था? गिवन था कि जो ए बी है वो पैरेलल है ई एफ के और वो पैरेलल है डी सी के, मतलब ये सब आपस में पैरेलल है, है ना। आपको जो प्रूव करना है, आपको जो प्रूव करना है, ओके, आपको जो प्रूव करना है वो क्या प्रूव करना है कि A E upon E D, A E upon E D बराबर हो B F upon C F के। भैया इन तक पहुँचने के लिए मुझे ट्रायंगल तो फ्रेम करने पड़ेंगे, तो मैंने क्या किया, कंस्ट्रक्शन किया, join A C, okay, which will cut E F at O. Okay, join कर दिया ए सी को जो ई एफ को कट कर रहा है ओ पर। अब देखना मेरे भाई प्रूफ, जैसे ही मैंने ये बनाया तो मेरे को एक ट्रायंगल दिख गया, इन ट्रायंगल ए डी सी, है ना, ये ट्रायंगल दिख गया ए डी सी, क्योंकि इसमें ए ई और ई डी है, तो इन ट्रायंगल ए डी सी तुम्हें पता है ई ओ, ई ओ भी तो पैरेलल ही है क्योंकि वो ओ तो ई एफ लाइन में ही है, तो ई ओ पैरेलल हो जाएगा सी डी के। तो बाय बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम तुम कह दोगे गुरु क्वेश्चन बहुत आसान हो गया, ए ई अपॉन डी ई बराबर होगा ए ओ अपॉन पी ओ के। इन द सेम मैनर अगला ट्रायंगल देखो क्या दिख रहा है। अगला ट्रायंगल मेरे ख्याल से आपको दिख गया होगा कि in triangle C A B, okay, C A B तुम्हें दिख गया ओ एफ पैरेलल है किसके, ए बी के। तो again by basic proportionality theorem तुम क्या कहोगे, सी ओ upon AO will be equal to CF upon BF. अब देखो यार यहां पे AO अपॉन CO की वैल्यू है, तो यहां से भी AO अपॉन CO की वैल्यू निकाल लो भाई। AO अपॉन CO रेसिप्रोकल कर दिया तो AO अपॉन CO की वैल्यू निकल कर आ गई BF अपॉन CF। ठीक है, बहुत बढ़िया गुरु। ये AO अपॉन CO की वैल्यू यहां से बस इसको रेसिप्रोकल करा तो इधर भी रेसिप्रोकल हो गया। ये भी AO अपॉन CO की वैल्यू है, वो भी AO अपॉन CO की वैल्यू है, तो AO अपॉन CO की वैल्यू AE अपॉन DE आ रहा है, वहां से BF अपॉन CF आ रहा है। तो फ्रॉम 1 एंड 2 इसको 1 दे दो नाम, इनको 2 नाम दे दो। तो मैं यहां पे लिख दूं फ्रॉम, या अगले पेज पे लिख देता हूं, फ्रॉम 1 एंड 2, फ्रॉम 1 एंड 2 आप कह सकते हो जो आपको प्रूव करना था कि AE upon DE, AE upon ED बोलो या DE बोलो, बात एक ही है, है ना, वो बराबर है BF अपॉन CF के। क्लियर है? यही प्रूफ करना था। तो बहुत आसान है, बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम पे क्वेश्चन पूछा जाता है और कभी तुमको वो पैरेलल लाइन दिख गई तो उसके बाद तो कुछ करना ही नहीं होता है। मेरे ख्याल से बात समझ में आ रही होगी, क्वेश्चन अपने आप तुमसे बन रहे होंगे। <coughs> सॉरी, अगले पे चले। चलो अगला क्वेश्चन दैट इज सेवेंथ। अब यार ये सेवेंथ क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, मैं झुक जाता हूं, पढ़ो इस क्वेश्चन को। ये क्वेश्चन लिखा है, in the given figure A B is parallel to DC and diagonal AC and BD intersect at O. If AO बराबर 3x माइनस 1, BO बराबर 2x प्लस 1, OC बराबर 5x माइनस 3 एंड OD बराबर 6x माइनस 5, तो आपको x की वैल्यू निकालनी है। आपको क्या करना है, x की वैल्यू निकालनी है। मतलब आपको ऐसे दो ट्रायंगल लेने जिसमें AO, BO, CO, DO सब आए। तो यूं ही दिख रहा है ये वाला ट्रायंगल और ये वाला ट्रायंगल। क्या ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है? क्योंकि देखो मतलब तुम बोलोगे सर ये वाला ले लेते हैं और ये वाला ले लेते हैं, है ना, तो इसमें भी आ रहा है AOD और BOC भी तुम्हारे दिमाग में आ रहा होगा। पर मेरे भाई ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर नहीं हो सकते, इसमें केवल तुम वर्टिकली अपोजिट एंगल बराबर कर पाओगे, ये लाइनें पैरेलल नहीं दी है तो जो दूसरा एंगल है वो बराबर नहीं कर पाओगे। तो ये सब बातें ओरली सोचनी होती है कि ऐसे दो ट्रायंगल ले लूं जो सिमिलर हो जाए तो रेशो रेशो में खेल लूंगा और एक्स की वैल्यू निकाल लूंगा। तो विजुअलाइज किया कि सर ये दोनों जो मैंने ट्रायंगल लिखे, इन ट्रायंगल गिवन विवन लिखना हो लिख लेना, है ना। गिवन क्या है कि ए बी जो है वो पैरेलल है डीसी के, और ये सारे साइड आपको दे रखी है। एओ की वैल्यू लिख लेना, बीओ की वैल्यू लिख लेना, सीओ की वैल्यू लिख लेना और डीओ की वैल्यू लिख लेना। एओ कितना दिया है three x minus one, BO कितना दिया है two x plus one, CO कितना दिया है फाइव एक्स माइनस थ्री और ओडी मतलब यही डीओ सिक्स एक्स माइनस फाइव। अब इन्होंने कहा कि आपको x निकालना है, you need to find x, okay, x निकालना है। तो हमने लिया भैया इन ट्राइंगल, ये प्रूफ सीधे, ओके, इन ट्राइंगल ए ओ बी, कभी मैं ए ओ बी ले रहा हूं तो देखना यार ये वाला एंगल के सामने ए, एंगल ए के सामने कौन सा एंगल बराबर होगा, एंगल सी। ये इंपॉर्टेंट होता है, यही गलती करते हैं बच्चे। एंगल ए, कभी ये एंगल वन है तो ये एंगल भी वन होगा क्योंकि अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है, तो ए के साथ सी आना चाहिए। तो इधर कभी ए लिया तो सामने सी आएगा और एंगल ओ तो दोनों के बराबर होंगे वर्टिकली अपोजिट, तो सी के बाद तो ओ ही आएगा। और देखो डी के साथ बी आएगा तो देखो बी के सामने डी आ गया, क्योंकि ये वाला एंगल पूरा ध्यान से देखना, ये वाला एंगल कभी टू है तो ये वाला एंगल भी टू है और ये तो थ्री है तो ये भी थ्री हो जाएगा वर्टिकली अपोजिट एंगल के थ्रू। तो आपको ये देखना है कि वन मतलब ए, ए के साथ सी बराबर एंगल, तो इधर लिखने का तरीका भी ये हो जाएगा। तो आपको यही लिखना है यहाँ पे, angle A O B will be equal to angle C O D by vertically opposite angle. ठीक, कोई दिक्कत नहीं है गुरु, vertically opposite angle lines and angles में पढ़ के आए हैं। और फिर कोई भी ले लो, एंगल ए बी ओ ले रहा हूं, कभी ए बी ओ ले रहा हूं तो इधर से भी angle C D O by alternate interior angles property, ये दोनों एंगल क्या हो जाएंगे गुरु, बराबर। बस काम हो गया, काम हो गया। Triangle A O B will be similar to triangle C O D by A A similarity. By A A similarity दोनों ट्रायंगल कैसे हो गए, सिमिलर हो गए। कभी दोनों ट्रायंगल सिमिलर है तो A O upon C O will be equal to B O या ओ बी लिखो, तो मैं बी ओ लिख रहा हूं अपॉन डी ओ या ए बी अपॉन सी डी। अब ए बी और सी डी में खेलने की जरूरत नहीं, ये सब बातें आपको पता है, है ना। तो सीधे मैं ए ओ की वैल्यू पुट करूंगा, that is three x minus one upon C O की value five x minus three is equal to B O two x plus one.
upon DO six x minus five. इसको सॉल्व करना है क्रॉस मल्टीप्लाई करके, x में क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी, उसको सॉल्व करेंगे, आंसर निकल कर आ जाएगा। करो इसको सॉल्व। समझ में आया? समझ में आया? तो बहुत सिंपल है यार, ट्रायंगल तुम लोग फालतू लोड ले, ले रहे थे। अब इसको सॉल्व कर लेते अगले पेज पे। तो देखो यार थ्री एक्स माइनस वन है ना, थ्री एक्स माइनस वन के साथ आपका आ जाएगा सिक्स एक्स माइनस फाइव। क्यों? क्योंकि वो उधर था तो उसको इधर बुला लिया, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया। टू एक्स प्लस वन के साथ आपका आ जाएगा फाइव एक्स माइनस थ्री। कोई दिक्कत नहीं है सर। दिक्कत कैसे होगी जब आप पढ़ा रहे हो तो। बस अब क्रॉस मल्टीप्लाई करने के बाद अब सिंपल मल्टीप्लाई, ये आया एटीन एक्स स्क्वायर, ये आ गया माइनस का पंद्रह एक्स है ना, और ये आ गया माइनस का सिक्स एक्स, और ये हो गया प्लस का पांच। ओ भाई अपने आप मिट रहा है, पेन बदल लेते हैं। इज इक्वल टू है ना, ये आ गया ten x square minus six x plus five x minus three. बुला लो जरा इधर, एट एक्स स्क्वायर है ना माइनस ट्वेंटी वन एक्स है ना, इसको इधर बुला लिया, एटीन में से टेन तो एट हो गया, ये माइनस ट्वेंटी वन और इधर देखो कितना आ रहा है माइनस एक्स, इधर आके प्लस हो जाएगा तो प्लस एक्स है ना, और ये इसको बुला लिया इधर तो ये आ गया प्लस का एट बराबर जीरो है ना। पूरा आराम आराम से सारी बातें आपके सामने लिखी हुई है, है ना। तो ये देखो यार कितना आ रहा है, eight x square minus twenty x plus eight बराबर जीरो। पूरा फोर से आप फोर को कॉमन निकाल सकते हो, ये क्या बन गया two x square minus five x plus two equal to zero. उसको उधर बुलाओगे, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई two x square minus five x plus two equal to zero. Splitting the middle term, ऐसे दो नंबर सोचने जिनका प्रोडक्ट करने पे प्लस फोर आए और एडिशन करने पे माइनस फाइव आए, तो माइनस फोर और minus one, splitting the middle term लगाया और काम आसान बनाया। ये आपके सामने टू एक्स कॉमन निकला, ये बना टू एक्स माइनस टू, ये माइनस वन कॉमन निकला, ये क्या बन गया भैया, टू एक्स नहीं आएगा इधर, एक्स आएगा। ज्यादा जल्दी में आ जाते हो गुरु। X minus two, two x common निकलेगा तो एक्स माइनस टू और इधर माइनस वन कॉमन निकला तो एक्स माइनस टू बराबर जीरो, ये सेम बनते हैं। एक्स माइनस टू कॉमन निकाल लिया, टू एक्स माइनस वन बराबर जीरो, या तो एक्स टू हो या एक्स वन बाय टू हो। क्या एक्स वन बाय टू हो सकता है? देख भाई एक्स को जब तू वन बाय टू रखेगा तो डीओ की वैल्यू देखना, six into one by two minus पांच, भाई नेगेटिव में कभी कोई साइड हो सकती है क्या? डीओ की वैल्यू माइनस की टू आ रही है। सीओ भी देख, कभी एक्स की वैल्यू वन बाई टू रख लेगा तो सीओ भी तेरा क्या हो जाएगा? नेगेटिव। तो भैया वन बाई टू को क्या कर देंगे? रिजेक्ट, एक्स बराबर टू एक्सेप्ट, क्योंकि सारी साइड कैसी आ रही है उसमें? पॉजिटिव। तो आपको एक्स की वैल्यू निकालनी थी, दैट विल बी एक्स बराबर टू। आगरा आ जाएगा आपका आंसर, एकदम भौकाली तरीके से मचाया होगा। बताओ कोई दिक्कत सेवेंथ क्वेश्चन में? नहीं, बड़े आगे चलो आठवां क्वेश्चन देखते हैं। ओके भाई, cbse 2020, the perimeter of two similar triangles, दो सिमिलर ट्रायंगल का पेरीमीटर दे दिया, 30 and 20 respectively, one side of the first triangle is 9, find the length of the corresponding side of the second triangle. ध्यान से देखना, ये दो ट्रायंगल मैंने बना दिए, ये है मेरा ट्रायंगल एबीसी और ये है मेरा ट्रायंगल पीक्यूआर। अब यार कह रहे हैं कि ये दोनों ट्रायंगल है ना, ये दोनों ट्रायंगल कैसे गुरु? सिमिलर है, ऐसा इन्होंने दे दिया क्योंकि perimeter of two similar triangle बोल रहे हैं। तो गिवन क्या है गुरु कि triangle ABC is similar to triangle PQR। Given जो है उसको तो छाप ही लिया और उनका पेरीमीटर भी दे दिया कि perimeter of triangle ABC that is equal to कितना? 30 centimetre and perimeter of triangle PQR वो कितना है गुरु? वो है 20 सेंटीमीटर। क्लियर है? अच्छा, ये पेरीमीटर दे दिया और एक साइड भी दे दी, मान ले AB, one side of the first triangle, मतलब एबी की वैल्यू दे दी 9, है ना, एबी तुम्हें दे दिया 9 सेंटीमीटर। तुमसे कह रहा है find the length of the corresponding side. कभी ट्रायंगल एबीसी को सिमिलर मान रहे हो पीक्यू, तो एबी का करस्पॉन्डिंग साइड क्या होगा? पीक्यू होगा, क्योंकि एबी ऐसा लिखा तो उधर पहला दूसरे पे पीक्यू लिखा है। तो आपसे पूछ रहा है फाइंड करने को, कह रहा है भैया पीक्यू निकाल लो। गुरु तुमको एक बात पता है, कभी दो ट्रायंगल सिमिलर होते हैं, ट्रायंगल एबीसी सिमिलर है ट्रायंगल पीक्यूआर के, तो इसका मतलब करस्पॉन्डिंग साइड का ratio AB upon PQ बराबर होगा बीसी अपॉन क्यूआर बराबर होगा गुरु एसी अपॉन पीआर, और ये बराबर होता है पेरीमीटर ऑफ ट्रायंगल एबीसी, मतलब AB plus BC plus AC upon perimeter के भी तो सम के बराबर होता है, दोनों के पेरीमीटर का ratio plus QR plus PR. ये क्या लिखा है? पेरीमीटर ही तो लिखा है ये ऊपर, करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो तो बराबर होते ही, कभी दो ट्रायंगल सिमिलर होते हैं तो आपका जो पेरीमीटर है उसका रेशियो भी जो करस्पॉन्डिंग साइड के रेशियो का आ रहा है उसी के बराबर आ जाता है। तो भाई ए बी की वैल्यू तुझे दे रखी है 9, पी क्यू तुझे निकालना है, पेरीमीटर ऑफ ट्रायंगल एबीसी तुम्हें दे रखा है 30, और perimeter of triangle PQR तुम्हें दे रखा है 20। यहां से आपका PQ निकल कर आ गया, उधर भेजा इसको nine into two upon three, that is equal to six centimetre. I hope सबका आंसर ये आया होगा 6 सेंटीमीटर। तो जब दो ट्रायंगल सिमिलर होते हैं तो उनकी करस्पॉन्डिंग साइड का रेशो उनके पेरीमीटर के रेशो के बराबर होता है। नोट कर लेना ये बात, एनसीईआरटी में लिखी हुई है, है ना, प्रूव भी कर सकते हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। बढ़े आगे। अच्छा, cbse 2019, एडी और पीएम क्या है? मीडियन से, किसके? ट्रायंगल एबीसी और पीक्यूआर रिस्पेक्टिवली। एडी और पीएम मीडियन से, ट्रायंगल एबीसी और पीक्यूआर। मीडियन क्या होता है? वो वर्टेक्स से निकलता है, जैसे ए से निकला, सामने वाली साइड को दो इक्वल हिस्सों में बांट देता है, वो लाइन कहलाती है मीडियन। जैसे भैया हमने इधर बनाया ट्रायंगल एबीसी, ओके, अब इसमें एक मीडियन खींचनी है, तो हमने बोला ये मीडियन है, तो ये तुम्हारा क्या है? ट्रायंगल एबीसी, और कभी एडी मीडियन है तो जो बीडी होता है वो सीडी के बराबर होता है। इन द सेम मैनर ये आपका दूसरा ट्रायंगल है पी क्यू आर, और ये कह रहे हैं कि पीएम एक मीडियन है। क्या है भैया? पीएम एक मीडियन है। ये आपकी हो गई मीडियन पीएम। अब ध्यान से देखना, पीएम आपकी क्या हो गई? मीडियन। अब पीएम मीडियन है तो वो सामने वाली साइड को दो इक्वल हिस्सों में बांटेगा, मतलब क्यूएम जो होगा वो एमआर के बराबर होगा। QM will be equal to MR. ये मीडियन का काम ही होता है, कभी पीएम मीडियन है तो वो ऐसे उसको डिवाइड कर देगा। इन्होंने एक बात और आपको कह दी कि वेयर गिवन है triangle ABC is similar to triangle PQR, ये गिवन है, प्रूव करना है AB upon PQ is equal to AD upon PM। देखना भाई, एडी और पीएम और एबी और पीक्यू, मतलब ये वाला ट्रायंगल और ये वाला ट्रायंगल को सिमिलर प्रूव करेंगे तभी ये पॉसिबल होगा। ये प्रूव को देख के समझ में आ गया ना, AB अपॉन पीक्यू बराबर है एडी अपॉन पीएम, मतलब ट्रायंगल एबीडी और ट्रायंगल पीक्यूएम को क्या करना है? सिमिलर प्रूव करना है। अब देखो तुम्हें ये तो पता है कि कभी ट्रायंगल एबीसी सिमिलर है ट्रायंगल पीक्यूआर के, इसका मतलब एंगल ए एंगल पी के बराबर है, एंगल बी एंगल क्यू के बराबर है और एंगल सी एंगल आर के बराबर है, क्योंकि ट्रायंगल सिमिलर सवाल में दे रखा है, है ना। तो यार ये एंगल बी जो है वो एंगल क्यू के बराबर है, वैसे एंगल ए एंगल पी के बराबर है और एंगल, अ, सी एंगल आर के बराबर है। मैंने इसको क्यों लिया? क्योंकि जो मेरे को प्रूव करना है उसमें बी और क्यू आ रहा है, चलो एक एक एंगल तो बराबर हो गए।
अब तुम्हें यह भी पता है कभी ये ट्रायंगल सिमिलर है तो इनकी करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो भी बराबर होगा, मतलब A B upon P Q will be equal to B C upon Q R will be equal to A C upon P R. देखना कैसे सोच रहा हूं, इन्होंने जो गिवन कंडीशन दी थी वहीं से अपन ने देखा कि करस्पॉन्डिंग एंगल बराबर होते। करस्पॉन्डिंग एंगल में मुझे टारगेट करना था ट्रायंगल एबीडी और ट्रायंगल पीक्यूएम में, उसमें पूरा एंगल एंगल बी और एंगल क्यू आ रहा है, तो मैंने उसको देख लिया कि एंगल बी एंगल क्यू के बराबर है। उसके बाद हमको पता है दोनों ट्रायंगल सिमिलर है तो उनकी करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो भी बराबर होगा। देख पा रहे हो, तुमको क्लिक हुआ। अब यार ये जो बीसी है, बीसी ये बेसिकली क्या है, बीडी प्लस सीडी। तो क्या मैं इसको लिख सकता हूं टू टाइम्स बीडी है ये। अरे ये सीडी बीडी के बराबर है तो BD plus BD two times BD हो जाएगा। तो इस बीसी की जगह मैंने लिख दिया two times BD. In the same manner मेरे भाई क्यूआर क्या है, क्यूएम प्लस एमआर। तो इसको भी मैं लिख सकता हूं, ये एमआर क्यूएम ही है तो ये दो क्यूएम लिखे हुए हैं, तो क्यूआर को भी मैं लिख सकता हूं कि ये लिखा है टू टाइम्स क्यूएम बराबर A B upon P Q. अब ए बी और पी क्यू तो चाहिए ही था, है ना, तो उसको रहने दिया, ये कट गया। तो यहां से एक रिलेशन आ गया गुरु, A B upon P Q will be equal to B D upon Q M. ध्यान से देखना, A B upon P Q, A B upon P Q बराबर आ गया B D upon Q M के, और included angle angle B angle Q के बराबर है, तो by side angle side similarity criteria दिख रहा है क्या? दिखा? अरे भाई हर क्वेश्चन में डबल ए नहीं लगता है, कुछ क्वेश्चन ऐसे आ जाते हैं जहां पे एक एंगल इंक्लूडेड वाले, ये देख A B upon P Q बराबर कर दिया तूने B D upon Q M के। अब आ जरा प्रूफ पे, है ना, प्रूफ में ये सब बातें भी लिखनी है, पर अब मैं सीधे देखूं जो ट्रायंगल मेरे रिक्वायर्ड थे, triangle A B D and triangle P Q M, ध्यान से देखना, A B upon P Q, A B upon P Q will be equal to B D upon Q M, ये बराबर आपने कर दिया। और एंगल बी एंगल क्यू के बराबर है, क्यों? क्योंकि triangle A B C is similar to triangle P Q R, ये गिवन था। तो भैया साइड दो साइड हो गई और एक ये इंक्लूडेड एंगल हो गया, तो by S A S similarity, S A S similarity कब लगती है? जब A B upon P Q बराबर है B D P D B D upon Q M और ये इंक्लूडेड एंगल बराबर है, तो by S A S similarity triangle कैसे हो गए गुरु?
By side angle side. Similarity समझ में आया कैसे लगी? A B upon P Q बराबर है B D upon Q M, और इंक्लूडेड एंगल इन दोनों साइड के बीच का एंगल ही बराबर है, ऐसा नहीं है ये वाला और ये वाला। कभी ये बराबर होता तो एस एस नहीं लगती, एस एस तभी लगती जब इंक्लूडेड एंगल बराबर हो। तो इंक्लूडेड एंगल बराबर दिख गया, मतलब मेरे भाई काम हो गया। Triangle A B D is similar to triangle P Q M, और ये सिमिलर है तो आप सी पी एस टी लगा सकते हो कि A B upon P Q will be equal to B D upon Q M will be equal to A D upon P M. यही प्रूव करना था कि A B upon P Q A D upon P M के बराबर हो, हेंस प्रूव कर दिया। यहां पे लिख देना ये by corresponding parts of similar triangle C P S T. हर जगह लिखना, हाँ, जब भी सिमिलर ट्रायंगल के बाद मैं करस्पॉन्डिंग रेशियो लिख रहा हूं तो ये लाइन लिख देना by corresponding part of similar triangle CPST. ये क्या हो गया, करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो बराबर कर दिया और हेंस प्रूव कर दिया, हेंस मचा दिया। ये 2019 में पूछा गया सवाल। क्लियर है? आराम से देखना, छाप लेना। बहुत बेसिक सवाल पूछता है ट्रायंगल में सीबीएसई। केवल तुमको सिमिलैरिटी के कभी क्राइटेरिया पूरे दिमाग में है कि हर जगह डबल ए नहीं लगती गुरु या ट्रिपल ए नहीं लगती, कहीं जगह एस ए एस भी लग जाती है और कहीं जगह ट्रिपल एस भी लग जाती है। तो तीनों क्राइटेरिया को दिमाग में रखना, कब किसका यूज हो जाए सवाल पे डिपेंड करेगा। क्लियर है, है ना? नहीं तो बच्चे क्या मैक्सिमम क्वेश्चन डबल ए से होते तो उनके दिमाग में केवल एक ही क्राइटेरिया रहता है, बाकी वो भूल ही जाते हैं। नहीं भाई, बाकी का भी काम है। अब तुमको कह रहा है ये जो x है, मतलब जो एनपी है, in terms of A B C लिखो, in terms of A B C लिखो। देखो मेरे भाई, ये एंगल 46 है और ये एंगल 46 है, ध्यान से देखना। एंगल गिवन, गिवन क्या है कि angle L M K, L M K, L M K बराबर दे दिया एंगल पी एन के बराबर दे दिया 46 डिग्री, है ना। ये गिवन था। प्रूव क्या करना है गुरु? प्रूव करना है कि x को एबीसी के टर्म्स में निकालो। तो देखते हैं जरा इसको। सबसे पहली बात, कभी ये एंगल और ये एंगल बराबर है तो इसका मतलब क्या है यार, angle L M K is equal to angle P N K, और ये तो करस्पॉन्डिंग एंगल होते हैं। एल एम के और पी एन के दोनों एम के ट्रांसवर्सल पे बन रहे हैं, तो ये दोनों लाइनें कैसी हो जाएगी, पैरेलल हो जाएगी। मतलब मैं कह सकता हूं कभी ये दोनों एंगल बराबर है, इसका मतलब एल एम जो है वो पैरेलल होगा पी एन के।
By converse of corresponding angle property. अरे यार ये कभी दोनों लाइनें पैरेलल होती है तभी तो ये एंगल बराबर होते हैं, तो इन्होंने ये एंगल बराबर दे दिए, इसका मतलब ये लाइनें कैसी है, पैरेलल है, क्योंकि ये तो देखो कॉमन है एम के दोनों में, है ना। तो ये और ये एंगल कभी बराबर आ रहा है, इसका मतलब ये लाइनें पैरेलल है। कभी एल एम पैरेलल आ गया पी एन के, तो भैया इन ट्राइंगल कौन सा ट्राइंगल लपेटोगे, K N P, K N P and triangle K M L, K N P और के एम एल, ये दोनों ट्राइंगलों को लपेटो तो तुमको समझ में आएगा कि K N upon K M will be equal to N P upon M L will be equal to K P upon K L. अब मेरे भाई के एन ये आ गया ना, के एन तुम्हारे पास सी है, के एम, के एम पूरा बी प्लस सी है, एन पी तुम्हारे पास एक्स है, एम एल तुम्हारे पास ए है। तो एक्स की वैल्यू देखना मेरे भाई क्या आ रही है, A C upon B plus C. मेरे ख्याल से सबका आ गया होगा, गलती मत करना, आगरा आ जाएगा answer, A C upon B plus C. देखो एक्स अपॉन ए बराबर C upon B plus C, ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो गए क्योंकि एल एम पैरेलल है पी एन के, है ना। यहां पे देखना ये कैसे लिख दिया मैंने, मैं दो तीन स्टेप खा गया हूं पर तुमको समझ में आ गया होगा कि सर एंगल आपने लिख दिया था कि angle L M K is equal to angle P N K, ये तो गिवन है, और एक कॉमन एंगल है, angle L K M will be equal to angle P K N. तो यहां पे रीजन लिखना सेम एंगल और पहले वाले में रीजन लिखना गिवन। बस ये दो बातें लिख दी तो ट्रायंगल कैसे हो गए, similar by A A similarity. और कभी ट्रायंगल सिमिलर हो गए बाय ए ए सिमिलैरिटी तो ये फिर लिख देना उसके बाद by corresponding parts of similar triangles. माफी चाहूंगा, समझ में आ गया होगा, मैंने एकदम लिख दिया जोश जोश में, मैंने मन में ही कर लिया था कि दोनों ट्रायंगल क्या है, सिमिलर है, पर तुमको लिखना पड़ेगा ये दोनों ट्रायंगल, ये छोटू सा और ये बड़ू बड़ा सा। अब लाइनें पैरेलल हो गई तो आपको पता है ये छोटा ट्रायंगल बड़े वाले ट्रायंगल के साथ क्या होता है, सिमिलर होता है। तो के पी एन सिमिलर होगा के एल एम के, ऐसे देख लो, या के एन पी आपने जिस ऑर्डर में लिखा के एन पी सिमिलर होगा के एम एल के। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, छाप लेना एकदम तरीके से छाप लेना। देख लो एल एम के, एल एम के ये रहा, बराबर है पी एन के के, एल के एम P K N, दोनों कॉमन एंगल दिख रहा है आराम से, है ना। कॉमन एंगल के था तो के को साथ में लिखा। लिखने का ऑर्डर समझ में आ गया होगा, सॉल्व भी तुमसे हो गया होगा। कंफ्यूजन तो नहीं है ना? बड़े आगे। ओ हो हो हो, सीबीएसई 2012 का क्या स्टार बना हुआ प्रॉब्लम है भाई। देखो पीक्यू क्या है, पैरेलल है बीए के, और पीआर क्या है, पैरेलल है सीए के। आपको खेलना है, पीडी दे दिया आपको 12, पीडी दे दिया कितना 12, देखना भाई पीडी ये दे दिया तुम्हें 12। अब गिवन और टू प्रूफ लिख लोगे ना, हाँ मैं सीधे सवाल पे आता हूं। देखो क्या क्या लाना है, डीबी चाहिए, डीबी मतलब ये बड़ा ट्रायंगल तो लपेटना ही पड़ेगा, सीडी चाहिए, ओके। अब यार मैं लाइनों को पैरेलल देखता हूं तो पहली आपको दी है गिवन में कौन सी लाइन, पीक्यू पैरेलल दिया है किसके, बीए के। ध्यान से देखना, पीक्यू ये जो है पीक्यू ये पैरेलल है किसके, बीए के, पीक्यू पैरेलल है बीए के। अब यार बीए की जगह मैं बीआर भी ले लूं तो ये जो पीक्यू है ये पैरेलल है किसके, बीआर के। अब कभी मैं ये वाला ट्रायंगल ले लेता हूं, ये वाला ट्रायंगल कभी मैं ले लेता हूं जिसमें पीक्यू पैरेलल है बीआर के, है ना, समझ में आ रहा है बात। ये वाला ट्रायंगल लिया मैंने कभी, इन ट्रायंगल कौन सा, DBR, PQ is parallel to BR बोल सकता हूं। तो by basic proportionality theorem, by BPT क्या कह दोगे sir, by basic proportionality theorem तुम्हें पता है कि ये पीक्यू आपका किसके पैरेलल आ गया, बीआर के। अब देखो तुमको डीबी चाहिए ना सवाल में, तो तुम ऐसा भी बोल सकते हो डीबी अपॉन डीपी है ना, बराबर है डीक्यू अपॉन डीआर के। देखना ध्यान से, डीबी, कभी मैं इधर पूरा डीबी ले रहा हूं तो उधर भी मुझे DB upon DP will be equal to DR upon DQ. जो चाहिए उसके अकॉर्डिंग आपको लिखना होता है। अब यहां पे ना बच्चे ऐसा लिख रहे होंगे डीपी अपॉन पीबी, अरे पीबी का काम ही नहीं है, पीबी दिख रहा है क्या, नहीं दिख रहा है, डीबी दिख रहा है तो पूरा ले रहा है तो उधर भी पूरा ले ले, डीबी ले रहा है तो उधर डीआर ले लिया, और फिर इधर डीपी लिया तो उधर डी, डीपी नहीं सॉरी क्या लिया, हाँ डीपी लिया तो उधर डीक्यू ले लिया, बस इस तरीके से लिखना होता है। अब यार ये तो हो गया एक। अब दूसरा ट्रायंगल क्या लेंगे, देखना, दूसरा ट्रायंगल ये वाली लाइन इसके पैरेलल है तो ये ट्रायंगल दिख रहा है, कौन सा? Triangle DPR, in triangle DPR आपको दिख गया कि सर CQ जो है वो पैरेलल है PR के। डायग्राम को देखकर चीजें हो जाती है क्लियर। अब तुम्हें डीपी चाहिए क्या? डीपी चाहिए क्योंकि डीपी से काम चलेगा, तो पूरा डीपी ले रहा हूं तो डीआर लूंगा, तो DP upon DR by basic proportionality theorem, DP DP है ना, डीपी के साथ डीआर नहीं, सॉरी डीपी का भी ले रहा हूं, डीपी के साथ डीसी ले लेता हूं, okay, upon DR upon DQ. अब तुम देखो इधर भी डीआर अपॉन डीक्यू आया, इधर भी डीआर अपॉन डीक्यू आया, तो ये दोनों भी आपस में बराबर होंगे, तो आप कह सकते हो कि डीपी अपॉन डीपी बराबर है। लिखने का तरीका समझ में आया कि नहीं, एक बार ध्यान से देखना। कभी ये दोनों लाइनें पैरेलल है, मुझे क्या चाहिए था, मुझे देख वापस से डीआर और डीक्यू ही बनाना है, तो डीआर बनाने के लिए मैं पूरा ले रहा हूं, तो इधर भी मेरे को पूरा डीपी लेना पड़ेगा, है ना, और फिर मैं डीक्यू के लिए इतना ले रहा हूं तो इधर भी मेरे को डीसी लेना होगा। तो मैंने वही किया है, डीपी के साथ डीसी लिया, डीआर के साथ डीक्यू लिया। अब ये दोनों बराबर है, देखो डीआर अपॉन डीक्यू उसके बाय वन एंड टू, ये वन हो गया और ये रिलेशन टू हो गया, तो बाय वन एंड टू यहीं पे कर देता हूं ना, बाय वन एंड टू आपको दिख गया भाई कि दोनों का डीआर अपॉन डीक्यू है, तो ये बराबर हो गया डीपी अपॉन डीपी बराबर है बहन भाई डीपी अपॉन डीसी के। तुम्हें चाहिए क्या था, डीबी इंटू सी डी, ये डीबी इंटू ये डीसी को सीडी लिख दिया, बराबर हो गया डीपी का स्क्वायर, और डीपी की वैल्यू दे रखी है दैट इज बारह, बारह का square which is equal to one forty four centimetre. सवाल दिया है तो बनेगा, और एग्जैक्ट देखो वही बच गए थे दो अननोन डीपी और सीडी, उसकी वैल्यू निकल के आ गई वन फोर्टी फोर सेंटीमीटर। सवाल समझ में आया? तो घबराना नहीं है डायग्राम को देख के। Parallel line, basic proportionality theorem लगाओ, दो लाइनें पैरेलल दिखी, रेशियो बराबर होंगे। रेशियो लेने का तरीका समझ लो यार। अब देखो इसमें तुम डीसी अपॉन सीपी लेके डीक्यू अपॉन क्यूआर ले सकते थे, पर डीसी सीपी की बात ही नहीं हुई है, डीपी की बात हुई है, तो डीपी मतलब वही पीडी की बात हुई, तो डीपी तो लेना है। अब डीपी ले रहा हूं तो डीआर लूंगा, इधर डीसी ले रहा हूं तो डीक्यू लूंगा, बस बात ऐसी है सिंपल। डीसी क्यों लिया समझ में आया? क्योंकि यहां डीसी है। क्लियर है? एकदम दिमाग चलना चाहिए, क्वेश्चनों को देख के सवाल हो रहे हैं। बारहवां देखो, अगेन उसी वैरायटी का क्वेश्चन है। In the given figure A B जो है ये पैरेलल दे दिया भाई सी डी के, ए बी पैरेलल दे दिया सी डी के, डायगोनल ए सी और बी डी इंटरसेक्ट हो रही है ओ पर। ये क्वेश्चन तो अपन ऑलरेडी कर चुके हैं, इसका आंसर टू आया। ये देखो सेम क्वेश्चन रिपीट हो गया यार, ये डीटीपी ऑपरेटर ने सेम क्वेश्चन छाप दिया एक बार, सातवें पे और बारहवें पे। तो जो सेवेंथ क्वेश्चन था वही ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवन वापस से लिख दिया इन्होंने। क्लियर? चलो अब तेरवा, एबीसीडी इज अ पैरेललोग्राम भाई। एबीसीडी क्या है? पैरेललोग्राम है। ई एक पॉइंट है यहां पर ऑफ बीसी सच दैट, अरे एक रेशो दे दिया भाई, बीई अपॉन ईसी का रेशो दिया है कितना, वन बाय थ्री। ये बात तुमको दे दी कि यार बीई, ये BE upon EC one by three है। BD and AE, BD and AE meet each other at F. Okay, है ना। शो करना है कि डीएफ बराबर फोर एफ बी है और एफ बराबर फोर ई एफ है। देखो यार बढ़िया सवाल है, सोचना पड़ेगा इसमें। प्रूफ है ना, ये तो गिवन है। प्रूफ क्या करना है कि जो डीएफ है वो है फोर टाइम्स एफ बी के और जो एएफ है वो है फोर टाइम्स ई एफ के बराबर। और ये cbse 2016 में पूछा गया सवाल है। इन्होंने एक चीज और गिवन है कि यार जो ए बी सी डी है वो पैरेललोग्राम है और पैरेललोग्राम की अपोजिट साइड इक्वल होती है और पैरेलल होती है, ये बात हमें पता है। अब देखो यार बीई और सी का रेशो दिया है, बीई और सी का रेशो दिया है वन बाय थ्री। मेरे भाई देखो यार ये बीई, बीई ये बराबर एंगल हो गए और ये एंगल कभी वन बोल रहा हूं तो ये एंगल भी वन होगा, जेड बन रहा है अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, ये एंगल टू है तो ये भी एंगल टू हो जाएगा। तो यार मेरे को दिख रहा है कि triangle A, A F D similar दिख रहा है ई एफ बी के, है ना। बहुत बढ़िया, सिमिलर दिख रहा है, बहुत बढ़िया सिमिलर दिख रहा है सबको। एक बार वापस से देख लो क्यों सिमिलर हो गए, क्योंकि देखो A D F, angle A D F जो है वो वन, वो बराबर होगा एंगल ई बी एफ के, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, दोनों लाइनें पैरेलल है क्योंकि पैरेललोग्राम दे रखा है, है ना। बहुत बढ़िया, ट्रायंगल ऐसे सिमिलर दिख रहे हैं तो मजा आ रहा होगा। बहुत बढ़िया, यही सोचना था, ये दोनों ट्रायंगल को आपने क्या कर दिया, सिमिलर कर दिया। कौन से दो triangle, in triangle ए एफ डी। अब देखो ए एफ डी ले रहा हूं तो ए एंगल के साथ कौन सा एंगल बराबर है, ई, तो लूंगा दूसरा ट्रायंगल, ए के साथ ई आएगा, है ना, एफ के साथ एफ आएगा क्योंकि एफ एफ बराबर है वर्टिकली अपोजिट एंगल, और डी के सामने बी आएगा। ऑर्डर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब लिख लो यहां पे, लिखने में बहुत आसानी होगी जब तुम सही ऑर्डर में लोगे। एंगल ए एफ डी बराबर है एंगल ई एफ बी के, बाय वर्टिकली अपोजिट एंगल में वी ओ ए लिख रहा हूं, तुमको समझ में आ गया होगा, बाय वर्टिकली अपोजिट एंगल। और angle F A D, F A D बराबर है एंगल एफ ई बी के। देखो एफ ए डी बराबर है एफ ई बी के, ये वाला angle three three by alternate interior angle. तो मेरे भाई काम हो गया। By A A similarity triangle जो ए एफ डी है वो सिमिलर हो गया ट्राइंगल ई एफ बी के। और कभी दो ट्राइंगल सिमिलर है तो A F upon E F will be equal to F D upon F B will be equal to A D upon B E. अब यार तुम्हें क्या-क्या दिया है ध्यान से देखते हैं। जो ए डी है, जो ए डी है वो बी सी के बराबर है। ये जो ए डी है मेरे भाई देखना, क्योंकि देखो इधर बी, बी के बारे में जानकारी नहीं है। एफ डी, एफ डी और एफ बी का रेशो, ये तुम्हें प्रूव करना था पहला कि F D upon F B, कभी मैं इस एफ बी को इधर ले जाता हूं तो ये फोर बाय वन आना था, F D upon A B, F B, A D upon B के टर्म्स में आ रहा है। जो ए डी है मेरे भाई वो तो यार तुम्हारा बी सी के बराबर है। ये जो ए डी है ये बी सी के बराबर है क्योंकि A B C D parallelogram दे रखा है, है ना। तो भाई इस बी सी को तो मैं लिख सकता हूं बी ई प्लस सी ई, और तुम्हें एक गिवन दिया है कि यार जो ई सी है वो थ्री टाइम्स बी ई है, मतलब बी ई जो सी ई है, यहां से देखो सी ई की value three times of B E सवाल में दी हुई है, तो ये आ गया फोर टाइम्स बी ई क्या बी सी। अरे बहुत ही सही रिलेशन आ गया ये तो, कि जो बी सी है वो फोर टाइम्स ऑफ बी ई है और ए डी बी सी के बराबर है। तो भाई यहां पे लिख सकता हूं फोर टाइम्स बी ई, या मैं बोलूं ए डी को मैंने लिख दिया बी सी अपॉन बी ई, और बी सी को बी ई के टर्म्स में लिख दिया तो four times B E upon B E, ये हो गया भाई वन। एफ डी की वैल्यू फोर टाइम्स बी एफ आ गई जो लेके आनी थी।
इसी तरीके से ए एफ की वैल्यू फोर टाइम्स ई एफ हो जाएगी, क्योंकि ये रेशियो फोर बाय वन आ रहा है। हेंस प्रूव्ड हो गया, हेंस मचा दिया। दो दो स्टेप के क्वेश्चन है, कभी चीजों को सॉल्व करते हुए चल रहे हो, जो बातें गिवन है हर एक बात का लॉजिक होता है। एबीसीडी पैरेललोग्राम क्यों दिया था कि यार तुम एडी को बीसी के बराबर दिखा दो, एडी को तुम बीसी के बराबर दिखा दो। तुमको दिखा होगा यहां पे तुमने जैसे ही ये सब लिखा तुमने बोला यार ये एडी के बारे में तो कोई जानकारी दी नहीं है, पर एडी बीसी के बराबर है, तो इस एडी को मैंने बीसी अपॉन बीई लिख दिया। अब ये बीसी है, इसको बीई के टर्म्स में लिख सकते हैं, बीसी को बीई प्लस सीई लिख सकते हैं, और सीई की वैल्यू थ्री टाइम्स बीई है तो फोर टाइम्स बीई हो गया, इसको फोर टाइम्स बीई कर दिया, तो ये रेशियो आ गया फोर बाय वन। मतलब ये जितनी भी कहानी है ये सब फोर बाय वन के बराबर है। अब कभी ये फोर बाय वन के बराबर है तो ए एफ की वैल्यू फोर टाइम्स ई एफ आ गई, ये पहला मतलब ये आपका प्रूव हो गया, ए एफ बराबर फोर टाइम्स ई एफ। इसी तरीके से डी एफ आ जाएगा four times B F. Clear है? छाप लो, छाप लो, बड़े आगे। अच्छा सवाल था यार। डायग्राम के साथ मैं कैसे खेल रहा हूं तुमको भी डायग्राम से पता है सिमिलैरिटी के क्वेश्चन करने होंगे। डायग्राम कभी सही बनाओगे तो ऑर्डर में कभी गलती नहीं करोगे, एंगलों को पकड़ के चलोगे तो चीजें बहुत आसान लगेगी, बाकी कुछ है नहीं इसमें। सीबीएसई 2018 में पूछा गया सवाल, सवाल को पढ़ते डायग्राम बनाने की कोशिश करते, क्योंकि डायग्राम से सवाल होता है आसान। ट्रायंगल एबीसी तो बनाना ही है, बनाया भैया ट्रायंगल एबीसी। डायग्राम बनाएंगे तो देखो क्वेश्चन क्या होगा, बहुत आसान हो जाएगा। ये बना दिया ट्रायंगल एबीसी, कह रहा है एक्स कोई पॉइंट है बीसी पर, ये लो भैया एक्स पॉइंट बना दिया। XM and XN are drawn parallel, यहां से हमने एक लाइन ड्रॉ करी XM, okay, XM parallel बनाई एबी के, और XN, okay, XN parallel बना दिया आपने एसी के, ऐसा कुछ बना दिया गया, एक्सएन पैरेलल बना दी एसी के, और A B in N and AC at M. अब इस एम एन को प्रोड्यूस करा, इस एम एन को आपने प्रोड्यूस करा इस तरीके से, ओके, इस एम एन को आपने प्रोड्यूस करा इस तरीके से आगे बढ़ाया, और ये कहीं बीसी से जाके मिलेगी। कभी इसको मैं ऐसे आगे बढ़ाऊंगा तो ये कहीं जाकर इनकी मुलाकात होगी, ये यहां पे मुलाकात हो गई। ये जो पॉइंट है इसको आप कह रहे हो टी, इस पॉइंट को आप कह रहे हो टी।
इस पॉइंट को आप कह रहे हो टी। इस BC को एक्सटेंड करा और MN को प्रोड्यूस करा, वो मीट करेगा CB को एट टी। तो भैया आपको प्रूव क्या करना है? आपको प्रूव करना है कि जो XT का स्क्वायर है वो बराबर है TB into TC के। जो XT का स्क्वायर है ये तो तुम खुद ही कर लोगे, डायग्राम बन गया तो अब तो कुछ है ही नहीं, TB into TC के बराबर है। यार लाइनें पैरेलल दे रखी, गिवन वाली जो बातें हैं मैंने पहले नहीं लिखा, गिवन में यहां लिख देता हूं। गिवन क्या था? गिवन था कि यार ये जो XM है ये पैरेलल है AB के, देखो लिखा है यहाँ पे XM को पैरेलल बनाना है AB के और XN को पैरेलल बनाना है AC के, तो XN जो है वो पैरेलल है AC के। मतलब यार ये वाली साइड पैरेलल है इस वाली साइड के और ये वाली साइड पैरेलल है इस वाली साइड के। अब तुमको दिख गया यार कि ये भैया ए बी बोलो या बी एन बोलो उसी का पार्ट है, बी एन पैरेलल हो गया एक्स एम के, ये ट्रायंगल लपेट दूं कभी टी एक्स एम, तुमको तो दिख ही गया होगा, अब तो एक्सपर्ट हो गए होंगे बीपीटी लगाने में। इन ट्रायंगल टी एक्स एम, क्योंकि टी एक्स का स्क्वायर चाहिए तो ट्रायंगल लिया टी एक्स एम, लाइनें दिख रही है मेरे को बी एक्स, बी एक्स नहीं है यार, बी एन, बी एन बोल सकता हूं ना, बी ए की जगह बी एन बोल दिया मैंने, बी एन पैरेलल है गुरु किसके, एक्स एम के, है ना, ये तो गिवन ही है, ए बी की जगह बी एन लिख दिया, दिस इज गिवन। तो भाई ये बात जब गिवन है तो आप बोलोगे बाय बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम, क्या कहोगे कि गुरु पूरा टी एक्स लपेट देता हूं एक साथ, T X upon T B चाहिए था, टी बी चाहिए ना, हाँ चाहिए, तो टी एक्स के साथ टी बी लपेटा और मैं बी एन को देख रहा हूं तो ये पूरा टी एम तक लूंगा, पर इधर कितना लूंगा, टी एन तक। ये बात समझने की थी, ये पहली इक्वेशन सबकी बननी चाहिए ऐसी। देखो वापस से T X upon T B बराबर होगा T M upon T N. जैसा इधर कर रहे हो ना, टी एक्स पूरा लिया तो उधर टी एन, टी एम पूरा लो, फिर टी बी ले रहे हो तो टी एन ले लो, और टी बी क्यों लिया, क्योंकि टी एक्स और टी बी चाहिए प्रूफ में, इसलिए इस तरीके से लिया है ना, क्योंकि पैरेलल है तो फिर आप किसी भी तरीके से पूरा भी ले सकते हो। या ऐसा क्यों नहीं लिया T B upon B X बराबर T N upon N M, क्योंकि बी एक्स के बारे में कोई जानकारी है ही नहीं। अब इसी तरीके से अगला लो, दो लाइनें आप कौन सी पैरेलल है, एक्स एन और एम सी, तो वही T M C in triangle T M C आपको दिख रहा है एन एक्स N X parallel to C M, जो एन एक्स है वो पैरेलल है किसके, सी एम के। तो again by basic proportionality theorem, देखो कलर अलग अलग कर रहा हूं तो पूरा फील आ रहा होगा। अब ये ट्रायंगल ही लपेटा है टीसीएम टीएमसी, इसमें एन एक्स पैरेलल है एमसी के, तो फिर लपेटो वैसे ही। अब तुम क्या लोगे, टीसी चाहिए क्या चाहिए, तो सर पूरा टीसी लपेट रहे हैं, टीसी का भी पूरा लपेट रहे हो तो उधर पूरा टीएम तक जाओगे, तो इधर पूरा टीएम तक जाओगे, है ना। टीसी लपेटा तो उधर पूरा टीएम तक जाओगे, और इधर क्या लिखोगे, टीसी अपॉन टी एक्स, है ना, बराबर टीएम अपॉन टी एन। बात समझ में आई? ऑर्डर का खेल चलता है, ये वन ये टू, अब दोनों में देखो भाई आर एच एस सेम आ गई तो दोनों का एल एच एस सेम हो जाएगा, तो T X upon T B बराबर आ जाएगा T C upon T X के। क्रॉस मल्टीप्लाई करा तो टी एक्स का स्क्वायर हो गया T B into T C, hence proved. बताओ आया मजा? आया मजा? क्वेश्चन कितने आसान हो जाते जब डायग्राम बन जाता है। छाप लो, डायग्राम कभी बनेगा तो काम आसान हो जाएगा, है ना। मैक्सिमम क्वेश्चन में अप्रोच देख रहे हो सीबीएसई ने जो पूछा है बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम के जनरल क्वेश्चन, ट्रायंगलों को लपेटना है, दो इक्वेशन बनेगी, दोनों में एक एलएचएस सेम आ जाएगा। और ये देखना है कि कब पूरा टीएक्स ले रहा हूँ, क्योंकि क्वेश्चन में टीएक्स लेकर आना है। तो टीएक्स कब आएगा, मैं कभी इधर टीएक्स ले रहा हूँ तो उधर टीएम लूंगा, फिर मैंने टीबी लिया तो इधर टीएन ले लिया। इस तरीके से सोचना है क्योंकि टीबी भी चाहिए। आई बात समझ में? बढ़ो आगे। ये इक्वेशन कैसे आई समझ में आया ना? ये ये वन एंड टू से यहां लिख लेना, बाय वन एंड टू, इसके ऊपर बाय वन एंड टू दोनों का जो ये है R H S T M upon T N है तो एल एच एस बराबर होगा, तो वही करा T X upon T B को T C upon T X के बराबर कर दिया और यही लेके आना था। एक्स टी स्क्वायर बोलूँ या टी एक्स स्क्वायर बोलूँ, बात एक ही है, साइड को घुमा सकते हो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो भाई ये अब अगला क्वेश्चन है फिफ्टींथ, इसके बाद एक केस बेस्ड प्रॉब्लम और देखेंगे, है ना। तो यार इस फिफ्टींथ क्वेश्चन में क्या है, पढ़ो एक बार, वीडियो को पॉज करो, खुद से ट्राई करो। अब मैंने इतने क्वेश्चन तुमको करा दिए, ये बनना चाहिए। एक गिवन फिगर है, डी और ई दो पॉइंट है ए बी पर दिख रहा है, सच that A D जो है, ये वाली साइड जो है वो बी के बराबर दे दी है, और ए डी को बी के बराबर दे दिया है, गिवन है ये बात लिख लेना, गिवन है कि जो ए डी है वो बी ई के बराबर है।
डीपी जो है वो पैरेलल है बीसी के, DP is parallel to BC and EQ is parallel to AC. ये जो EQ है ये पैरेलल है AC के, मतलब भैया ये वाली साइड इसके पैरेलल है, ये वाली साइड इसके पैरेलल। अब तुम्हें कह रहे हैं प्रूव करो। प्रूव क्या करना है मेरे भाई? प्रूव करना है PQ parallel to AB। देखो जब भी पैरेलल प्रूव करने को आ जाए मतलब converse of basic proportionality theorem लगेगा। यार PQ, PQ parallel to AB कह रहा है, इसका मतलब बड़ी ये कहने की कोशिश ये कर रहा है कि PQ parallel to AB इस ट्रायंगल में आ रहा है, वो तभी पॉसिबल है जब तुम प्रूव कर दो कि CQ upon BQ will be equal to CP upon AP। ये कभी आपने साबित कर दिया तो by converse of basic proportionality theorem, लाइनें जब पैरेलल दिए तो आप रेशियो को बराबर प्रूव कर दो, वो अपने आप converse of basic proportionality theorem से हो जाएगा। कभी CQ को अपॉन BQ बराबर कर दिया CP upon AP, तो PQ parallel हो जाएगा AB के। बात समझ में आई? Converse of basic proportionality theorem पता है कि कभी रेशियो बराबर होता है दो साइड का, है ना, तो वो वही जो तीसरी साइड है ट्रायंगल की वो पैरेलल हो जाती है उस PQ के साथ, है ना। तो यार ये बातें अपने को पता है, अब इसको लिखना है। तो बेसिकली मुझे लाना ये है, प्रूफ देखते हैं। सबसे पहले कभी मैं देखूं तो यार मेरे को दिया है डीपी जो है वो है पैरेलल टू बीसी, ये गिवन है, है ना। तो भाई कभी डीपी पैरेलल है बीसी के तो बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम लगाओगे ट्रायंगल एबीसी में, ओके, तुम्हें दिख जाएगा कि AD upon DB is equal to AP upon PC या सीपी, है ना। तो ये तो चाहिए ही था एपी और सीपी, देखो एपी और सीपी तो चाहिए ही था, काम हो गया, है ना। अगला देखते हैं, इसी तरीके से सोचो कि लाना ये है तो इन ट्राइंगल अब अगला वापस से एबीसी, एक और साइड पैरेलल दे दिए EQ parallel to AC। अब भाई EQ का भी पैरेलल दिया है एसी के, तो क्या कहोगे कि गुरु BQ upon CQ will be equal to BE upon AE। अब तुम देखो यार ये भी आ गया BQ CQ, है ना, BQ CQ भी आ गया। अब देखो इधर BQ CQ, आपको CQ upon BQ की वैल्यू लानी है, तो देखो CQ upon BQ की वैल्यू आ गई। ऐसे मैं तो उल्टे ही सोचता हूं, AE upon BE, काम आसान हुआ। CQ upon BQ इसको रेसिप्रोकल कर दिया, ये आ गया। इधर से AP upon CP, मतलब इधर भी CP upon AP को देखें, CP upon AP को देखें तो ये हो जाएगा DB upon AD।
दोनों में अब ये जो डीबी अपॉन एडी है, डीबी अपॉन एडी को बराबर करना है एई अपॉन बीई के। मेरी बात समझना, ये जो एडी है वो बीई के बराबर है, ये जो एडी है ये बीई के बराबर है ऑलरेडी, तो डिनोमिनेटर तो बराबर हो गया। अब तुम्हें ये साबित करना है कि डीबी, डीबी तुम्हारा एई के बराबर है। देखो यार ये एक्स है, समझना, तो यार ये मैंने बोल दिया वाई है और ये भी एक्स है मान लो, क्योंकि एडी को आपको बोला है, एडी को बोला है बीई के बराबर, तो एडी भी एक्स है तो बीई भी एक्स है, और ये डीई को वाई मान लिया। तो एई की वैल्यू को देखेगा तो वो क्या आ रही है, एई की वैल्यू एक्स प्लस वाई। इसी तरीके से डीबी की वैल्यू देखेगा तो वो भी क्या आ रही है, एक्स प्लस वाई। तो एई और डीबी बराबर है, तो इस डीबी की जगह मैं लिख सकता हूं एई और ये लिख दिया सीपी अपॉन एपी। इधर भी मतलब वो तो हो ही गया, ये C Q upon B Q बराबर है एई अपॉन बीई के। तो भाई बाय वन एंड टू, ये दोनों डब्बों को देखो ध्यान से, सीपी अपॉन एपी बराबर आ गया C Q upon B Q के, और ये कभी बराबर आ जाए C Q upon B Q बराबर आ गया सीपी अपॉन एपी के। जो प्रूव करना था उसको दिमाग में लेके चले, पैरेलल था, ये पैरेलल कब प्रूव होगा, जब ये रेशियो बराबर आ जाएगा। अब ये बराबर आ गया, आप कहोगे by converse of basic proportionality theorem C Q upon B Q बराबर आ गया सीपी अपॉन एपी, तो converse of basic proportionality theorem से यहां पे लिख देना by converse of basic proportionality theorem, converse of BPT, आपका जो पीक्यू है वो पैरेलल हो जाएगा। माफी चाहूंगा राइटिंग के लिए, मेरी उंगली में क्या है आज लगी हुई है, है ना, तो पेन बार बार स्लिप हो रहा है। P Q parallel to A B, nail cutter काटते वक्त ज़्यादा वो कट हो गया, तो पी क्यू पैरेलल हो गया ए बी के। क्लियर है, पी क्यू पैरेलल हो जाएगा ए बी के। तो देखो यार क्वेश्चन को करने का अप्रोच समझो, क्या कर रहे हैं अपन, वापस से एक बार वो करता हूं, रिवाइंड करता हूं, है ना, पांच मिनट पहले जाता हूं। लाना था P Q parallel to A B. जब लाइन पैरेलल लानी होती है तो सबसे पहली बात यह है कि आपको यह समझना है कि आपको लाइनें पैरेलल लानी है, मतलब आपको रेशो बराबर कर देने, क्योंकि converse of basic proportionality theorem में यही अपन ने साबित किया था कि लाइनें पैरेलल हो जाती है जब रेशो बराबर होता है तो, है ना। तो कंसेप्ट अपने को आता है कि पैरेलल कब पैरेलल प्रूव करने का है तो कन्वर्स ऑफ बीपीटी दिमाग में आती है। अब कन्वर्स ऑफ बीपीटी के लिए ये रिलेशन को बराबर लेके आना है, तो C Q upon B Q को बराबर करना है सीपी अपॉन एपी के। तो जब मैंने ये वाला लिया डीपी पैरेलल टू बीसी, तो मैंने कोशिश यही करी है डीपी पैरेलल टू बीसी में कि सीपी और एपी आए, क्योंकि वो लाना है, तो सीपी एपी के फॉर्म में ही लिखा। अब तुम्हें पता है डीबी, कभी मैं इसको एक्स बोल देता हूं, एडी आपको बोला है बीई के बराबर, ये सवाल में लिख के दिया इन्होंने कि जो एडी है वो बीई के बराबर है और उसको मैंने एक्स मान लिया।
और ये मैंने DE को Y मान लिया। तो इससे मुझे ये समझ में आ गया कि जो AE है वही DB है, क्योंकि ये तो कॉमन पार्ट है दोनों में, ये वाला पार्ट इसमें जोड़ दिया तो AE बन गया और ये वाला पार्ट इसमें जोड़ दिया तो BD बन गया, और वो दोनों पार्ट बराबर है तो बराबर ही होंगे। तो आपको ये बात समझ में आ गई कि यार ये DB को आप AE लिख सकते हो और AD को आप BE लिख सकते हो, तो ये भी AE अपॉन BE की वैल्यू, ये भी AE अपॉन BE की वैल्यू, तो दोनों का LHS भी बराबर होगा। केवल साइड के साथ खेल रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं। क्लियर है? पैरेलल लाइन में बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम का यूज कर रहे हैं। अब देखो भाई ट्रायंगुलर फील्ड, इसलिए मैं बोलता हूँ बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम को बहुत अच्छे से करके जाना, क्योंकि cbse को बहुत ज्यादा पसंद है। देखो कितने सालों में हर बार बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम से क्वेश्चन आया है, और करना कुछ नहीं होता है, बस जो डेटा दिया है, जो पैरेलल लाइन दी है उसको ऐसे लेना है, जो प्रूव करना है उसको दिमाग में रख के कि वो साइड किस में आ रही है। अब देखो राम के पास फील्ड है राइट एंगल ट्रायंगल के शेप में, जिसमें परपेंडिकुलर साइड की लेंथ है 144 and 84 respectively. He wants to leave a space in a form, in a farm of a square shape and of largest side inside the field for growing wheat and the remaining part for growing vegetable. On the basis of above information, answer the following question. तो मेरे भाई ये ट्रायंगुलर फील्ड है, दिख रही होगी आपको, उसमें इन्होंने एक स्क्वायर को कट कर दिया। देखना, एक ट्रायंगुलर फील्ड है, ओके, ये आपका ट्रायंगल है, दिख रहा होगा सबको, पिंक कलर का मैंने बनाया है, ओके, ये दिख रहा है सबको, थोड़ा सा थिकनेस का बढ़ा देता हूँ, ठीक। तो यार ये ट्रायंगुलर फील्ड आपको दिख रही है, इसमें एक स्क्वायर शेप है, ये रहा आपका स्क्वायर शेप लार्जेस्ट साइज का, है ना। थोड़ा सा डायग्राम वो ब्लैक एंड व्हाइट में आपको क्लियरली नहीं दिख रहा होगा। अब ये तो ये क्वेश्चन है कि यार एक राम के पास फील्ड है in the shape of right angle triangle, ये जो पिंक कलर का मैंने बनाया है राइट एंगल ट्रायंगल के शेप की फील्ड है, with the perpendicular size of length 144 and 84 metre. मतलब मान लो कि यार ये वाली साइड 144 मीटर की है और ये वाला जो है दूसरा परपेंडिकुलर साइड वो कितना है 84 मीटर। ओके, इन्होंने बोला he wants to leave a space in a form of a square shape and of largest size inside the field for growing wheat and remaining part for growing vegetable. इन्होंने बोला कि इन्होंने एक स्पेस छोड़ी है in a form of square shape, ये जो स्क्वायर शेप है ना, इतनी जगह छोड़ दी, ओके, फॉर ग्रोइंग वीट, इतने हिस्से में क्या गेहूँ पैदा होंगे। ये वाला जो हिस्सा है ये वीट को ग्रो करने के लिए, गेहूँ को ग्रो करने के लिए है, और बाकी जितना भी हिस्सा है वहां पे वेजिटेबल्स ग्रो होंगे। बाकी जो रिमेनिंग पोर्शन है यहाँ पे भी वेजिटेबल और यहाँ पे भी वेजिटेबल। तो क्वेश्चन समझ में आ गया।
ये कह रहा है answer the following question. If a line is drawn parallel to one side of a triangle to intersect the other two side in distinct point, then the other two side are divided in the same ratio. ये तो भाई बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम की स्टेटमेंट लिखी है, विच इज एब्सोल्युटली राइट। ये तो बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम या मैं बोलूँ थेल्स थ्योरम की बातें लिखी है जो कि एब्सोल्युटली है ना राइट है। ये एकदम यस यस लिख देना कि एक लाइन को कभी ड्रॉ करोगे parallel to one side of a triangle. पूरा लेक्चर अपन ने आज इसी पे लिया है कि यार ये ट्रायंगल एबीसी है, कभी मैं बोल रहा हूँ डीई पैरेलल है बीसी के, तो अदर टू साइड को सेम रेशियो में डिवाइड करेगी, है ना। कि कभी डीई पैरेलल है बीसी के, तो AD upon BD will be equal to AE upon C, वही क्या कहने की कोशिश कही है, है ना। तो ये बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम है, आइडेंटिफाई कर लिया तुमने ये statement. Okay, find the length of the side of the square shape. ये स्क्वायर शेप का आपको लेंथ निकालना है। तो मान लो यार ये स्क्वायर शेप की लेंथ है एक्स, लार्जेस्ट साइज का स्क्वायर आपको फिट करना है, ये एक्स है। अब देखो इधर दो ट्रायंगल बन रहे हैं, कभी मैं देखूं तो यार ये पॉइंट को ए नाम दिया, इस पॉइंट को ए नाम दिया, इसको बी बोला, इसको सी बोला। ओके, ध्यान से देखना, इसको सी बोला। और इधर मैं बोलूं कि यार ये मेरा है डी पॉइंट और ये मेरा पॉइंट है ई, है ना। तो तुम्हें दिख रहा है कि सर ट्रायंगल जो ए डी ई होगा, A D E, triangle A D E that will be and triangle A B C. Triangle A D E और ट्रायंगल ए बी सी को देखो ध्यान से, दोनों ट्रायंगल कैसे गुरु, दोनों ट्रायंगल कैसे सिमिलर है। The both the triangles A D E, A D E is similar to triangle A B C. कैसे बता रहा हूं, ये स्क्वायर है, ये 90 डिग्री, ये भी 90 डिग्री, क्योंकि एक स्क्वायर फॉर्म हुआ, तो ये डी ई जो है, है ना, मैं पूरा लिख देता हूं क्यों ट्रायंगल सिमिलर होंगे। डी ई पैरेलल होगा किसके, बीसी के, क्योंकि स्क्वायर की अपोजिट साइड पैरेलल होती है, तो डी का भी पैरेलल है बीसी के। तो आपको पता है कि यार एंगल ए ई डी जो एंगल बनेगा वो इक्वल होगा एंगल ए सी बी के, क्योंकि दोनों एंगल क्या है 90 डिग्री के है, दिख रहा है क्योंकि स्क्वायर है और एक राइट एंगल ट्रायंगल है, तो ये 90 डिग्री, ये 90, तो ऊपर वाला भी 90 हो जाएगा। तो यार व्हाइट कलर में ना ये दिख नहीं रहा होगा, ये 90, 90 और ये 90, तो ये 90 है एंगल ए सी बी, तो एंगल ए ई डी भी 90 हो गया।
और कॉमन एंगल एंगल ए है, तो D A E will be equal to D A E लिया तो इधर से B A C, common angle that is same angle, common angle ले लिया। तो बाय ए ए सिमिलैरिटी दोनों ट्रायंगल कैसे हो गए भाई, सिमिलर हो गए। बाय ए ए सिमिलैरिटी दोनों ट्रायंगल आपके कैसे हो गए, सिमिलर हो गए। अब तो मेरे ख्याल से सिमिलैरिटी में खेलना सीख गए होंगे। अब तुम्हें क्या चाहिए, ए डी नहीं, तुम्हें, तुम कह सकते हो यहां से A E upon A C, A E upon A C will be equal to, देखना A E upon A C will be equal to E D, मतलब यहां मैं बोलूं D E upon B C. सारे करस्पॉन्डिंग साइड लिखना, लिख लो, ये D A upon B A by C P G. अब काम के क्या है देखना, ये स्क्वायर है तो इसकी हर side x x x x होगी, इतना समझ में आता है, इसकी हर साइड एक्स होगी, तो भाई ये वाली साइड भी इसकी एक्स होगी, ये वाली साइड भी इसकी एक्स होगी, तो ये नीचे वाली भी इसकी एक्स होगी। तो मेरे भाई यहां से समझ में आ गया कि डी ई, डी ई की वैल्यू एक्स है, डी ई एक्स होगा क्योंकि स्क्वायर है, है ना। तुम्हें डी ई चाहिए था, चाहिए था, बी सी चाहिए, चाहिए, बी सी की वैल्यू कितनी होगी, बी सी आपने मान लिया नीचे वाला 84, ठीक है। उसके अलावा तुम्हें क्या चाहिए, ए ई, ए ई तुम्हारे पास कितना होगा, ए ई भैया ये, ये एक्स है, देखना ध्यान से, ये एक्स है भाई, सी ई एक्स है, सी ई एक्स है, दिख रहा है ये ब्लू कलर नहीं दिख रहा होगा, डार्क हो गया बहुत ज्यादा, है ना, मेरे ख्याल से तो कर ही लिया होगा तुमने। सी ई एक्स है, ये सी ई एक्स है, ए ई निकालना, ये पूरा ए सी 144 है, तो ये क्या होगा, ए सी में से सी ई गया तो यहां से ए ई निकल के आ गया 144 माइनस एक्स। अरे मेरे भाई ये एक्स है, ये पूरा 144 है, तो ये कितना हो जाएगा 144 माइनस एक्स, ये आ गया 144 माइनस एक्स ए, है ना। सारी बातें समझ में आ रही है। ये वाला जो पॉइंट है दिस इज ई, ये जो पॉइंट है ना मेरे भाई, ये पॉइंट है तुम्हारा ई पॉइंट, ये बी है और ये तुम्हारा पॉइंट है सी। आराम से देखना, डायग्राम तुम्हारे सामने क्लियरली बना हुआ है, है ना। तो अब तुम्हें ए ई पता है, लिख देता हूं मैं, ए ई पता है 144 माइनस एक्स अपॉन तुम्हें ए सी पता है, ए सी कितना है, ए से ले ले सी तक, दैट इज 144।
तुम्हें डी पता है, डी कितना है एक्स, और तुम्हें बीसी पता है, बीसी दैट इज 84, ठीक है, ठीक है भाई, ये आ गया। अब तुम्हें सॉल्व करना है, इसको सॉल्व कर लो। 144 minus x into 84 will be equal to, cross multiply किया मैंने, ये आ गया 144 एक्स, है ना। 144 इंटू 84 माइनस 84 एक्स बराबर 144 एक्स, ठीक, बुला लो उधर। 144 will be equal to 144 into 84 will be equal to आठ बारह एक टू ट्वेंटी एट एक्स। ये आ गया एक्स बराबर 144 इंटू 84 अपॉन 228। आई होप सबका एक्स का वैल्यू ये आया होगा। ये लार्जेस्ट साइज का स्क्वायर है जिसकी साइड ये होने वाली है। अब तुम काटना चाहो तो काट लो इसको। 12 की टेबल से ये जाएगा क्या, देखते हैं। 12 वन जा 12 और 108 19 बार में कटेगा ये, और ये 12 बार में कट जाएगा, है ना। बहुत बढ़िया। देखो ना, 12 वन जा 12 और 10 108 19 बार में कट गया ये। 19 की टेबल में 84 नहीं आता है ना, 19 की टेबल में 84 आता है क्या, नहीं आता है, है ना। तो ये बन गया 12 इंटू एटी फोर अपॉन 19 बराबर एक्स। यहां से सॉल्व कर लिया, 12 फोर ज़ा फोर्टी एट, ट्वेल्व एट ज़ा नाइन्टी सिक्स और 4 अगेन 100। वापस से देखना, 48 4 कैरी 12 एट जा 96, है ना, और 4 आपका हो जाएगा 100, ये हो गया 19 बराबर एक्स। ये आपका क्या निकला, size of the square, length पूछी थी ना, तो ये निकल कर आ गई 1008 डिवाइडेड बाय 19। मेरे ख्याल से सबका यही आया होगा। इसको पूरा कैलकुलेट कर लेना डेसिमल तक, मीटर में कि सेंटीमीटर में, वो यूनिट देख लेना। 144 किसमें दिया था, मीटर में, तो ये आंसर भी आएगा मीटर में। उसके बाद एरिया निकालना है, तो एरिया क्या है भाई, साइड का स्क्वायर। तो ये वाली साइड जो आपकी आई 1008 अपॉन 19 का स्क्वायर, सॉल्व कर लेना। <laughs> मैं नहीं कर रहा इसके आगे, मीटर स्क्वायर में आंसर आ जाएगा। थोड़ा सा कैलकुलेशन लंबी गया, पर सवाल समझ में आया होगा, एक बार वापस से देख लो।
इन्होंने कहा था कि राम के पास फील्ड है राइट एंगल ट्रायंगल के शेप की, जिसकी परपेंडिकुलर साइड 144 और 84 मीटर की है। He wants to leave space in a form of square shape. ऐसा स्क्वायर शेप का इसको जगह छोड़ना था जहां पे ये अपना वीट ग्रो कर पाए, और वो लार्जेस्ट साइज का होना चाहिए। जितना भी मैक्सिमम पॉसिबल स्क्वायर आप बना सकते हो वो आपको बनाना है। तो अपन ने मान लिया वो एक्स साइज का एक स्क्वायर इसमें बनाएगा जहां पे वो गेहूं बोएगा और बाकी जगह उसने वेजिटेबल बोने हैं। तो on the basis of above information आपको ये कुछ आंसर देने थे। तो हमने बोला भैया ये जो स्क्वायर है इसकी पूरी जो वो है लेंथ वो एक्स है, तो डी ई एक्स हो गया, सी ई एक्स हो गया, और ये वाला जो पॉइंट है इसको एफ बोलना हो तो बोल लेना, सी एफ, मतलब आपने क्या बोला डी ई एफ सी, ये मेरा एक स्क्वायर है, D E C F, sorry D E C F मेरा एक स्क्वायर है। ओके, ये स्क्वायर है। तो वहां पे हमने डी को एक्स बोला, कभी मैं डी को एक्स बोल रहा हूं, सी भी एक्स है। अब ये पूरा मैं कह रहा हूं एसी आपका 144 है, ये गिवन है कि आपको एक परपेंडिकुलर साइड को 144 मानना है और दूसरी परपेंडिकुलर साइज आपने बीसी को माना तो वो परपेंडिकुलर साइड, साइड आपकी 84 है। बस काम हो गया आपका। इस तरीके से आपको लेना था, काम बन गया। ओके, तो पहले अपन ने ट्रायंगलों को सिमिलर कर दिया। ट्रायंगलों को सिमिलर करने के बाद एई की वैल्यू 144 माइनस एक्स है, एसी पूरा 144 है, डीई आपका एक्स है और बीसी पूरा आपका 84 है। सॉल्व करा अपन ने इधर, तो 144 इंटू 84 माइनस 84 एक्स बराबर ये, इसको इधर बुला लिया। ये देखो 8 4 12 228 एक्स लेकर आए, 12 की टेबल से दिया ये 12 बार में, और ये देखो कितनी बार में जा रहा है, 12 वन जा 12, 10 9 टाइम्स में। तो ऊपर 12 फोर जा 48, 4 कैरी, 12 एट जा 96 और 400, ये आ गया आपका मीटर में साइड ऑफ द स्क्वायर, और स्क्वायर की साइड आ गई। उसके बाद तो इन्होंने क्या पूछा कि आपको निकालना है एरिया। एरिया क्या होगा, साइड का स्क्वायर, क्योंकि आपको फॉर्मूला पता है ए स्क्वायर, तो वो लगा दिया, सॉल्व कर दिया। मेरे ख्याल से सारे क्वेश्चन 16 के 16 आप लोगों से बने होंगे और ट्रायंगल में अब कोई डाउट नहीं होगा। सिमिलैरिटी दिखती है, आप क्वेश्चन को पढ़ोगे ना तो ही आपको दिख जाएगा अच्छा कॉमन एंगल है, ये गिवन एंगल इक्वल दे दिया, दो एंगल दिख गए बराबर, ट्रायंगल सिमिलर हो गए। तो I hope triangle का डर खत्म हुआ होगा। वॉरियर सीरीज में ट्रायंगल एक बार और डिस्कस होगा। मन लगा के पढ़ाई करते रहो, मचाते रहो। Bye bye, take care, all the very best. पढ़ाई करते रहो।